काशी की शुरुआत कहाँ से हुई?
पार्वती शिव को बोलती हैं कि हमको उचित स्थान ढूंढना चाहिए रहने का, तो वो निकलते हैं और शिव काशी आते हैं और वो कहते हैं अब मैं इस स्थान को नहीं छोड़ूंगा, अविमुक्त। मणिकर्णिका के बारे में कहा जाता है कि विष्णु ने वहाँ पर एक बहुत बहुत तपस्या कर रहे थे, शिव आते हैं, कुंड है तो उसमें से उनका कान का गिर जाता है, तो मणिकर्णिका।
गिर जाता है कुंडल। जी।
1940 में जब काशी रेलवे लाइन थी उसका विस्तार करना था, जब वो खोद रहे थे तो उनको एक पिलर हॉल मिला।
हम्म। हम्म हम्म।
जब qutubuddin aibak काशी आए तो उन्होंने हजार मंदिरों को तोड़ा।
हम्म
रजिया सुल्ताना केवल चार वर्ष दिल्ली की गद्दी पर बैठी। उन्होंने विश्वनाथ मंदिर जो qutubuddin aibak ने तोड़ा था उस स्थान पर रजिया मॉस्क बना दिया। लाल दरवाज़ा मस्जिद में केवल गुंबद और एक दो आर्चेस, बाकी सारा लाल दरवाज़ा मंदिरों के पार्ट से
तो औरंगज़ेब का काल जो था वो किस तरह का था बनारस के लिए?
भीषण। जब औरंगज़ेब ने मंदिर तोड़ा तो जो पुजारी था वो शिवलिंग को गले लगाकर अपनी कुटिया में ले गया।
हम्म हम्म। जी।
और जब अहिल्याबाई ने अपना मंदिर बनाया, कहा जाता है कि वहाँ पर पुजारी का हट था।
हम्म हम्म।
उनका कहना था कि एक रानी थी जो वहाँ से जा रही थी और मंदिर के पुजारियों ने उसका बलात्कार किया। गुस्से में फिर औरंगज़ेब ने कहा कि इसको तोड़ा जाए। औरंगज़ेब ने इतने मंदिर तोड़े, क्या सब जगह ये बलात्कार की कहानी है? एक वर्ग है जो ये मानना नहीं चाहता कि धार्मिक विचारधारा के कारण मंदिर टूटे,
हम्म। मंदिर के अंदर पुरानी मूर्ति नंदी भगवान की है, वो मस्जिद की तरफ देख रही है।
क्योंकि मंदिर तो वहां पे था ही ना। मराठास 18वीं शताब्दी में उत्तरी भारत तक पहुंच गए और उनको ये था कि हमको काशी, अयोध्या और प्रयाग नवाब से लेने हैं। माधवराव विल में वो लिखते हैं कि आपको काशी वापस लेना है। पेशवा बोलते हैं कि अगर वो हमको सिर्फ काशी दे तो हम उसके लिए 50 लाख देने को तैयार हैं।
हम्म।
जिस बनारस को हम जानते हैं वो 18वीं शताब्दी में दोबारा बनता है। ये नया काशी जो हम देख रहे हैं, दो मैप्स हमारे पास बच, ब, बचे हैं।
हम्म।
1936 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था दीन मोहम्मद।
हम्म।
Varanasi कोर्ट में एक केस फाइल करते हैं, कहते हैं कि ये प्लॉट 9130
जी। ओके, जो Gyanvapi का प्लॉट है।
ये वक्फ लैंड है। तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वो कहते हैं कि आपको इस साइट, इस जगह से लगाव इसलिए है क्योंकि ये हिंदुओं के लिए महत्वपूर्ण स्थान था।
Before independence also, the courts have said that a temple is always a temple, even if it is occupied by strangers for hundreds of years. जो ASI report है, मतलब कि हर जगह उनको मूर्तियां मिली हैं। एक इंस्क्रिप्शन मिला है औरंगज़ेब के टाइम का, जब ये बता रहा है कि ये मस्जिद बन गई है, और उसके बाद उसी इंस्क्रिप्शन में नीचे लिखा गया है कि अब इस सन में यहाँ पे रिपेयर्स हुई हैं। asi survey का उनको लगा कि रिपोर्ट आने मतलब हो सकती है सर्वे, तो किसी ने उस इंस्क्रिप्शन को डैमेज करने की कोशिश की है। भारत केवल एक देश नहीं है जहाँ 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 पे संस्कृति सभ्यता पर अटैक हुआ, लेकिन अक्सर बाकी देशों में वो अपनी हार मान गए। भारत हार नहीं माना, लेकिन क्रिपल हो गया।
हिंदू धार्मिक नगरियों के इतिहास के बारे में हम अक्सर सुनते रहते हैं, चाहे वो मथुरा का इतिहास हो, काशी का इतिहास हो या फिर अयोध्या का इतिहास हो। हमने कई बार ये सुना और जाना कि किस तरह से मध्ययुगीन काल के दौरान मंदिरों को वहाँ पर तोड़ा गया, उनकी जगह मस्जिदें बनवाई गई। कई बार ये सिलसिला चलता रहा, मंदिर टूटे, मस्जिदें बनी, मंदिर फिर बने, फिर टूटे, फिर उनकी जगह मस्जिदें बनी। ऐसे कई जो कहानियां हैं या कहें हम इतिहास के जो पन्ने हैं, अक्सर उनके बारे में सुनते आए हैं। और आज हम जो बात करने वाले हैं वो है काशी के इतिहास पे, क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं फेमस हिस्टोरियन Meenakshi Jain जी, जिन्होंने अयोध्या से लेकर मथुरा से लेकर काशी तक कई किताबें लिखी हैं, जिनमें उन्होंने ना सिर्फ उस जगह के इतिहास के बारे में बताया है, बल्कि वहाँ पर जो डेटीज़ थे उनके प्लाइट के बारे में भी उन्होंने बताया कि जब मंदिर तोड़े जाते थे तो वहाँ पर जो भक्त थे वो किस तरह से मंदिरों को बचाते थे और उस दौरान किस तरह से अपने धर्म के लिए अपनी जान भी न्यौछावर कर देते थे। Meenakshi Jain जी की नई किताब आई है विश्वनाथ राइजेज एंड राइजेस। ये किताब अभी छपकर हमारे पास आई है, जो आर्यन बुक्स ने छापी है और ये अभी फ़िलहाल मार्केट में अवेलेबल है, जिसमें काशी विश्वनाथ के इतिहास के बारे में बताया गया है। आज हम इसी किताब पर चर्चा करने वाले हैं। तो मैम बहुत शुक्रिया हमें दोबारा से वक्त देने के लिए, ताकि
Thank you so much, thank you so much. आप प्रश्न शुरू करें, before that I want to say something. Actually आपका मंच इतना पावरफुल है कि मेरे को अंदाज़ा नहीं था। जितने भी मैंने टॉक्स दिए हैं उनमें से सबसे ज़्यादा व्यूअरशिप आपके शो में आई है।
बहुत शुक्रिया मैम।
तो I have to be very grateful to you. और इसके अतिरिक्त जो आपके दर्शक हैं उनकी रिस्पॉन्स देख के तो मैं दंग रह गई। और लेखक होने के नाते मैं सिर्फ एक्सेप्टेंस नहीं चाहती, जो मेरी राय से सहमत नहीं है उसकी भी व्यू मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर दृष्टिकोण से हमको कुछ सीखने को मिलता है। So my gratitude to all the lakhs of people who saw this program.
एंड वन मोर थिंग, इतिहासकार होने के नाते मैं हमेशा दर्शकों को और मेरे रीडर्स जो हैं उनको बोलती हूँ, जो मैं कह रही हूँ don't accept that at face value. आजकल इंटरनेट के ज़माने में आप सब कुछ क्रॉस चेक खुद कर सकते हैं।
बिल्कुल।
पुराने जो ग्रंथ हैं जो मैंने कोट किए हैं, most of them are now available on net.
जी।
तो अगर आप अपने आप क्वेश्चन करेंगे, ढूंढेंगे, it will add to your knowledge and give weight to what I am saying.
Ji.
So thank you to you and thank you to the viewers.
लेकिन व्यूअर्स भी आपको कमेंट्स में उतना ही धन्यवाद दे रहे हैं, क्योंकि बहुत सी ऐसी जानकारियां थी अयोध्या के इतिहास को लेकर जो ज़्यादातर लोगों को नहीं पता थी। लेकिन आपने जब हमने आपके साथ वो पॉडकास्ट किया उस दौरान जो जानकारियां मिली उससे ना सिर्फ हमारी समझ बढ़ी बल्कि व्यूअर्स की भी बढ़ी। इसीलिए आज हम दोबारा बैठे हैं ताकि हम काशी का जो इतिहास है उस पर भी बात कर पाएँ, क्योंकि पिछला जो इंटरव्यू था उसमें हमने काशी के इतिहास पे कम बात की थी।
बिल्कुल।
तो मैम, इस किताब के ज़रिए जब हमने इसको पढ़ना शुरू किया तो सबसे पहले चीज़ जो सामने निकल कर आती है वो है काशी का हिंदू फिलोसफी और हिस्ट्री में क्या महत्व रहा है।
बिल्कुल।
जी।
एक्चुअली जो हमारे सबसे प्राचीन ग्रंथ हैं उनको हम वेद मानते हैं और उनकी जो सेटिंग है नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया और पंजाब।
जी। हम्म।
और वेद्स में यज्ञ का बहुत इम्पोर्टेंस है। यज्ञ के द्वारा ही गॉड है उसके पास आप अपना भेजते हैं। सो that yajna has to be done very precisely और सर्टन रूल्स होते हैं, उनको आप उनका उल्लंघन नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
So that means that it is strict bound. अब ये जो डेवलपमेंट है हिंदू थॉट की, उसका next stage after the Vedas is the Upanishads.
हम्म।
और उपनिषद्स का महत्व हमारे इंटेलेक्चुअल और रिलीजियस एवोल्यूशन में बहुत इम्पोर्टेंट हैं। और क्योंकि एक नई फिलॉसफी, अब ये जो नई फिलॉसफी है ये क्षत्रिय राजा पेश कर रहे हैं। तो जो फिलॉसफी उपनिषद्स की है, तत्त्वम असि अहम ब्रह्मासि, Atma and Brahma is the same.
ब्रह्मास्मि,
So this is a philosophy which is very very unique and different. और दो राज्य थे ईस्टर्न इंडिया के जो इस नई फिलॉसफी को का डिस्कस करने में प्रमुख थे। एक तो काशी थी और विदेहा, जहाँ पे राजा जनक के बारे में हम जानते हैं।
विदेहा, बिल्कुल।
तो उपनिषद में बहुत विस्तार से लिखा गया है कि ये दोनों राजा अपने दरबारों में लोगों को बुलाते थे और उस उनसे विचार विमर्श करते थे और कैसे उनकी ये जो फिलॉसफी है।
बिल्कुल।
अब आज हिंदुस्तान में philosophy of the Veda, the
Upanishad
Upanishad is more important than the Vedas का जो है वो हम you know rituals मंदिर में गए जो डेली रिचुअल्स में है, लेकिन ऑर्डिनरी लाइफ में it has percolated so much and it has become the defining feature of Hinduism.
जी। यानी कि आपका कहना है कि उस वक्त शास्त्रार्थ होता था, कि शास्त्रों पे ऋषि मुनियों को बुलाकर बातचीत होती थी।
बिल्कुल। बिल्कुल। और वो ऋषि मुनि कहते थे कि ये विद्या हमारे पास नहीं है, तो आप हमको ये विद्या दीजिए।
हम्म हम्म।
So it was such an open society you know.
तो उस वक्त ये जो फिलॉसफी की हम बात कर रहे हैं काशी की हिंदू फिलॉसफी को लेकर, तो उस दौरान जब ये बातचीत होती थी तो तब से ही काशी का जो महत्व है उसमें वर्णित है, आप ये बात कर कह सकते हैं हम लोग।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैम काशी की शुरुआत कहाँ से हुई? पुराणों में हम लोग बात करते हैं काशी को लेकर के भगवान शिव आए, माता पार्वती आई, यहाँ पर उन्होंने वास किया, उसके बाद काशी का उद्भव होता है, तो ये कैसे शुरुआत हुई?
हाँ, एक्चुअली स्कंद पुराण में बहुत विस्तार से ये आ, लिखा गया है शिव काशी कैसे आते हैं, क्यों आते हैं, हालात कैसे हैं।
हम्म हम्म
तो ये जो स्कंद पुराण है it is regarded as the earliest.
जी।
और आ, दो हिस्टोरियंस हैं, उनको आ, नेपाल में 1800 का लीफ मैन्युस्क्रिप्ट मिला है स्कंद पुराण का, तो जिसके ऊपर वो अध्ययन कर रहे हैं।
ओके जी।
तो स्कंद पुराण में ये बताया जाता है कि पार्वती की जो माता श्री थी वो उन अपनी बेटी को कहती हैं कि ना इनके पास रहने का घर है ना कुछ है, कहाँ मेरी बेटी चली गई।
जी।
तो पार्वती शिव को बोलती हैं कि हमको उचित स्थान ढूंढना चाहिए रहने का। तो वो निकलते हैं और शिव काशी आते हैं और वो कहते हैं अब मैं इस स्थान को नहीं छोड़ूंगा, अविमुक्त। So that is the beginning of the story of Shiv arrival at Kashi. लेकिन काशी में वहाँ पे एक राजा थे दिवोदासा। तो अब ये स्कंद पुराण में बताया जाता है कैसे दिवोदासा को विवश किया जाता है शिव के द्वारा कि वो छोड़ने के लिए, और वो यहाँ पे बस जाते हैं।
काशी छोड़ने के लिए। जी।
लेकिन दिवोदासा क्योंकि इतने अच्छे राजा थे तो ये भी बताया जाता है कि शिव ने कहा कि आप जहाँ पे मैं रहता था वहाँ पे आप अपना निवास कर सकते हैं।
ओके।
और तीन वर्ष के बाद, थ्री थ्री जनरेशन्स के बाद दिवोदासा की जो फैमिली है वो काशी वापस आ जाती है। So you know they come back.
Okay.
और आ, काशी में एक मंदिर है और उस मंदिर के दीवारों में दिवोदासा की चित्र बनाया हुआ है।
अच्छा, अभी भी अंकित हैं।
हाँ, So you know I mean we never forget, हम कभी भूलते नहीं हैं।
जी जी जी। Okay, जी।
तो मतलब यहाँ से काशी का जो है वो शुरू होता है इतिहास।
जी।
गंगा का काशी में पहुँचना कब होता है? आप किताब में, क्योंकि आपका जो शुरुआती चैप्टर्स हैं वो माइथोलॉजिकल बेस्ड ज़्यादा है, क्योंकि आप पुराणों की बात कर रहे हैं, उपनिषदों की बात कर रहे हैं, तो गंगा का काशी तक आना, दशाश्वमेध घाट का बनना, उसके बाद हम लोग मणिकर्णिका घाट के बारे में, क्योंकि ये सब बहुत मशहूर जगहें हैं, तो इसके बारे में थोड़ा अगर आप।
जी। हाँ। बिल्कुल। या मशहूर हैं। अब माइथोलॉजी में भगीरथ आ, वो कहते हैं कि मेरे को अपने पूर्वजों का you know अंतिम संस्कार के लिए मुझे जल वगैरह चाहिए, तो वो कहते हैं कि गंगा को कि आप आ जाइए, क्योंकि गंगा तो धरती पे नहीं थी।
हम्म हम्म। जी।
तो गंगा कहती हैं कि अगर मैं आई, नीचे आई, तो पता नहीं इतना मेरा मतलब ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, इतना मेरी
वेग होगा गंगा का,
हाँ। सो she says कि आप शिव जी को बोलिए कि वो मेरा मेरे को अपनी जटायु में धारण कर ले।
धारण कर लें
तो वो कहानी है कि शिव जी धारण करते हैं और फिर गंगा आती है। अब क्या है कि ये माइथोलॉजी है, लेकिन कुछ इतिहासकारों ने ज्योग्राफी और जियोलॉजी के आधार पर इसको बताया है कि ये एक्चुअली घटना एक्चुअली हुई थी। मतलब एक समय था जब गंगा काशी के पास नहीं आती थी और वहाँ पे एक you know geological formation होती है और उसके बाद गंगा आती है। तो myth and geography and geology are combining to make this myth. This say about 7000 BC. Actually geological evidence हमको मिलता है कि कब गंगा आती है और कैसे आती
और कैसे आती है। दशाश्वमेध घाट का क्या महत्व है काशी में?
है। शिव जी के बारे में कहा गया है कि उन्होंने एक ब्राह्मण की हत्या की थी और जब उसकी हत्या की थी तो उसका जो आ, आ, सिर था वो उनके उंगली से,
जी। ब्रह्मा जी की बात कर रहे हैं जी।
हाँ, तो वो उसमें चिपक गया, मतलब कि it would not detach. तो फिर शिव यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जब आते हैं तब वो ब्रह्मा जी का सिर अलग हो जाता है and then Shiv is cured of the curse of Brahmahatya.
जी।
तो ये इम्पोर्टेंट है इसके बारे में।
जगह है। और मणिकर्णिका घाट में
मणिकर्णिका के बारे में कहा जाता है कि विष्णु, भगवान विष्णु ने वहाँ पर एक बहुत बहुत तपस्या कर रहे थे और उनकी तपस्या को देखने के लिए शिव आते हैं। तो जब वो आते हैं तो कुंड है तो उसमें से उनका कान का गिर जाता है, तो मणिकर्णिका।
गिर जाता है कुंडल
अब काशी को एक्चुअली दो भागों में माना जाता है, एक आधा शिव जी का और दूसरा विष्णु जी का।
विष्णु जी। तो ये एक कहानी है मणिकर्णिका घाट को लेकर।
या या
जी जी मैम, ये ये तो हुई, चलिए हमने माइथोलॉजी की बात कर ली कि वहाँ पे क्या हुआ था उस दौरान, गंगा कैसे आई, सब चीज़ें हैं। लेकिन फिर हम आ जाते हैं मध्ययुगीन काल या उससे पहले के काल पे, जिसमें हम देखते हैं कि गुप्त वंश से काशी के बारे में जो है हिस्टोरिकल चीज़ें हमको पता चलनी शुरू होती हैं, जो आगे फिर आ, मतलब गढ़वाला राजाओं तक जाती है, बारहवीं सदी तक अगर हम बात करें, जिनको प्रोटेक्टर्स ऑफ होली प्लेसेस भी कहा जाता है।
सो what happened, हाँ, नाइनटीन फोर्टी में जब काशी रेलवे लाइन थी उसका विस्तार करना था, तो जब खुदाई हुई तो जो मज़दूर थे उनको जब वो खोद रहे थे तो उनको बड़ी विचित्र चीज़ें मिली।
तो उस दौरान क्या कहानी थी काशी की? हम्म। हम्म हम्म। हम्म
तो उन्होंने भारत बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लोगों को जाके बोला कि यहाँ ये मिल रहा है।
जी।
तो उन्होंने एक्सकवेशंस किए और फर्स्ट एक्सकवेशंस में उनको एक पिलर हॉल मिला।
ओके।
तो उनको लगा कि ये मंदिर का कोई हिस्सा है। तो उसके बाद सेकंड एक्सकवेशन में बहुत डिटेल में आता है।
हम्म हम्म। हम्म।
अब क्या है कि जो काशी का अर्ली इतिहास है उसके बारे में हमको, जैसे आपने कहा, गुप्त वंश के टाइम से एक पॉट है, उसमें गोल्ड कॉइन्स वगैरह मिलते हैं इम्पोर्टेंट गुप्ता किंग्स के।
हम्म ओके Okay.
And so then after that we have the you know Varanasi pillar inscription. तो एक पिलर मिलता है हमको और उसके चारों तरफ you know Vishnu के जो uh, भगवान विष्णु के साथ जो हैं उनके हमको मिलते हैं।
जी।
And that is the first. Now it उसके बाद हमको धीरे धीरे मिलते हैं। और uh, एक और बात मैं कहूँ कि एक्सकवेशंस में हमको लगभग 400 सील्स मिलती हैं।
हम्म। ओके।
तो 400 सील्स मतलब टेराकोटा की, और 400 सील्स में अधिकांश सील्स शिव के नाम पे हैं।
ओके।
और उसके अलावा वी हैव विष्णु सील्स, और उसके अतिरिक्त हमारे को कुछ सील्स मिलती हैं जो वैदिक कॉलेजेस के सील्स हैं, कि मतलब कि वेद के अलग अलग पार्ट्स को अलग अलग कॉलेजेस पढ़ाते थे और उनके अपने अपने सील्स थे।
जी। हम्म हम्म। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
So this was very very important. Now this Kashi, it was actually mainly you know a spiritual center because Buddha came here, Mahavir came here, Sarnath की बात करें।
hmm hmm. ji. hmm hmm. Sarnath की बात कर रहे हैं हम लोग। जी। हम्म हम्म।
So this was a very important center.
Okay.
Now the political center of North India was Kannauj.
Okay.
तो जो भी वंश या जो भी राजा या जो भी डायनेस्टी कन्नौज पर अपना कब्जा स्थापित कर लेती है, that is the political power of North India.
हम्म हम्म हम्म। hmm hmm. Okay.
तो पालास, प्रतिहारास, राष्ट्रकूटास, इनके बीच में ये संघर्ष होता था कि कन्नौज किसके पास हो।
हम्म हम्म। कन्नौज की गद्दी किसके पास? हम्म।
लेकिन अब क्या होता है कि महमूद गजनवी के पुत्र और उसके बाद उनके भांजे, दोनों के आक्रमण होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन ये जो आक्रमण होते हैं काशी पर, they are not very sustained, क्योंकि इनको ये डर था कि अगर हम ज़्यादा देर यहाँ पर रहे तो लोग हमारे खिलाफ उठ सकते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो कुछ घंटों के लिए आते हैं, तोड़ के चले जाते हैं।
ये 1033 की बात कर रहे हैं ईस्वी की।
और हाँ, और ये दो आक्रमण का मतलब in the sense it is remarkable कि हिंदू राजास का क्या रिस्पॉन्स होता है।
हम्म। अहमद। हम्म हम्म।
तो गहड़वालास वो अपनी राजधानी कन्नौज से काशी शिफ्ट करते हैं।
हम्म हम्म। ओके।
और मतलब इमेजिन करिए उस समय क्या उनकी दृष्टि थी। उन्होंने कहा कि हम उत्तरी भारत के जो धार्मिक सेंटर्स हैं उनके हम रक्षक बनेंगे।
बिल्कुल।
तो उनके हमारे को बहुत सारे चार्टर्स मिलते हैं जो वो कहते हैं कि हम नॉर्थ इंडिया के सेंटर्स हैं। तो ये गहड़वाल वंश ने लगभग सौ वर्ष तक तुर्की आक्रमणों को रोका, लगभग सौ वर्ष।
हम्म हम्म।
और ये एक पहला उदाहरण है सर्टनली भारत के इतिहास में और मुझे लगता है विश्व के इतिहास में, जो राजा एक टैक्स लागू करते हैं, तुरुष्क दंड।
बिल्कुल। जी।
भाई तुर्क आ रहे हैं तो हम सबको दंड भरना है, वी हैव टू प्रोटेक्ट, तो सबको कंट्रीब्यूट करना है। तो ये tax, it was a tax without parallel. कभी पहले हमने सुना नहीं था कि you know हमने जजिया सुना है मध्यकाल में, लेकिन तुरुष्क दंड।
जी।
सो ये uh, अच्छा, ये जो गहड़वाल वंश था,
तो ये तुरुष्क दंड, मैं आपको सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ, तो ये तुरुष्क दंड की आप जो बात कर रही हैं, ये एक तरह का टेस्ट टैक्स था जो गढ़वाला राजाओं ने लगाया था प्रजा पे कि तुर्कों से हम आपकी रक्षा कर रहे हैं, उसके लिए हमें पैसा चाहिए, सेना सेना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, हमको सेना और सेना चाहिए, हाँ बिल्कुल
तो यानी कि अपने होली प्लेसेस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक टैक्स लगाया गया जिसको आप तुरुष्क दंड मतलब कह रही हैं कि उस वक्त लगाया जाता था।
बिल्कुल पेन, हाँ बिल्कुल, that was really remarkable. और इस uh, वंश के सारे जो राजा थे, they were very very foresighted.
रिमार्केबल।
अब गहड़वाला वंश में गोविंद चंद्र का हमने नाम लिया है, तो गहड़वाल वंश में एक धर्म निबंध लिखा गया उनके एक मिनिस्टर ने,
जी। जी।
लक्ष्मीधर भट्ट की बात।
लक्ष्मीधर भट्ट। अब ये मध्यकाल में धर्म निबंध लिखने की क्या आवश्यकता थी?
ठीक बात।
और न केवल गढ़वाल वंश, उत्तरी भारत के बहुत से दरबारों में स्वयं राजाओं ने धर्म ग्रंथ लिखे और अपने मंत्रियों को भी कहा धर्म ग्रंथ, धर्म निबंध लिखो।
हम्म।
क्यों लिखो? इतने सारे, मतलब हमारे को जो हमारे आ, को बताया गया कि हिंदू राजा ऐसे थे, एक्चुअली वो बिल्कुल विपरीत थे। They were very enlightened, conscious of their duties. तो मैं, मैं नहीं जानती कि भाई विश्व में इतने सारे राजाओं ने ग्रंथ लिखे हों और अपने दरबार के लोगों ने कहा कि लिखो। क्यों लिखने हैं धर्म निबंध? क्योंकि धर्म संकट में है, इसलिए लोगों को रिमाइंड कर रहा है, उनको याद दिलाना है कि आपका धर्म क्या है। तो धर्म निबंध लिखे गए। तो इस वंश में
लक्ष्मीधर,
लक्ष्मीधर का बहुत इम्पोर्टेंट धर्म ग्रंथ है और वो एक मॉडल बन जाता है। बाकी जो उसके बाद जो ग्रंथ लिखे जाते हैं वो उसके आधार पर होते हैं।
आप कृत्य कल्पतरु की बात कर रहे हैं, जो चौदह पार्ट्स में एक ग्रंथ जो है वो लक्ष्मीधर भट्ट द्वारा जो लिखा गया।
जी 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 जी
तो इसमें एक खंड आता है कृत्य कल्पतरु में ही, जिसमें काशी और धार्मिक नगरियों के बारे में बात होती है।
बिल्कुल।
तो वो क्या मतलब इस ग्रंथ में काशी को लेकर क्या हमको पता चलता है एक्चुअली?
एक्चुअली द थिंग इज़ कि अब ये ग्रंथ जब लिखा गया, so there was a need कि जो काशी में बन रहा है उसको रिकॉर्ड पे लाया जाए, and the importance of Kashi और प्रयाग वगैरह के बारे में भी लिखते हैं। सो, ये जो काशी पे जो लिखते हैं, this becomes the model for other granth that were written on Kashi.
तीर्थ विवेचना कांड।
हाँ जी हाँ जी।
जी। तो जी जी आप बताइए।
आ, अच्छा, गहड़वाल वंश के हमारे पास कॉपर प्लेट ग्रांट्स भी मिले हैं।
हम्म ओके।
तो क्या है कि जैसे राजा अपने इम्पोर्टेंट मंत्रियों को ग्रांट्स देते थे, कॉपर ग्रांट्स, तो वो हमारे को काफ़ी संख्या में मिले हैं।
हम्म। मतलब कॉपर पे छपी हुई ग्रांट होती थी कि हम उनको क्या दे रहे हैं, एक तरह से प्लेट कहाँ, ज़मीन का पट्टा हो गया या कुछ चीज़ें।
हाँ हाँ, कहाँ दे रहे हैं और कितना, बिल्कुल, और किसको दे रहे हैं।
जी। हम्म।
तो ये जो कॉपर प्लेट ग्रांट्स होती थी वो एक्चुअली लॉट्स में दी जाती, जैसे एक परिवार को या एक you know प्रोफेशन को।
ओके। जी। हम्म हम्म जी।
तो जैसे कि उनके जो चीफ प्रीस्ट थे उनके परिवार को।
हम्म हम्म हम्म।
तो हैरानगी की बात है कि मेनी ऑफ these grants वो ज़मीन के अंदर गढ़े हुए मिले थे, क्योंकि मध्यकाल में ये पुराना
हम्म। ओके।
प्रैक्टिस थी कि जो आपकी कीमती चीज़ है उसको सुरक्षित रखने के लिए आपको ज़मीन में दबा देना है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन क्या हुआ कि उनको पता नहीं था कि इतनी जल्दी आक्रमण दोबारा शुरू होंगे, तो वो भाग गए और वो ग्रंथ ग्रांट्स उनकी ज़मीन पे दबी रही।
शुरू हो जाएंगे।
तो बाद में जब हम आ, उन, वो ग्रांट्स हमको हमारे सामने आती हैं और लक्ष्मीधर के जो परिवार के सेवन ग्रांट्स हमको मिले हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब क्या है कि डीसी सरकार बहुत इम्पोर्टेंट एपिग्राफिस्ट थे, वो लखनऊ म्यूज़ियम के इंचार्ज थे।
बिल्कुल।
तो कोई आके उनको कहता है कि ये कॉपर प्लेट ग्रांट्स हैं तो हम म्यूज़ियम को दे रहे हैं, तो उन्होंने ले ली।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
बाद में पता चला कि ये सारी ग्रांट्स जो हैं लक्ष्मीधर के परिवार से संबंधित हैं, क्योंकि उनके सारे जनरेशन्स ने गहड़वाल वंश में मंत्रिमंडल में उनको पद मिला था।
जी।
So this a very interesting social history.
कि मतलब जो हम सुनते आ रहे हैं उसके सबूत भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये हवा में बातें हैं, पुरानी चलती आ रही हैं, किसी किताब में लिखा है, वो हमको एक्सकेवेशंस के दौरान चीज़ें मिली हैं जिससे ये सब चीज़ें स्टेब्लिश होती हैं।
बिल्कुल। एक्चुअली इस समय इतिहास लिखने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको हर चीज़ के बारे में सबूत मिलेगा अगर आप ढूंढना चाहें। You know, so this is Govind. और ये uh, दूसरी बात यह है कि गो uh, गोविंद चंद्र का परिवार जो है, गहड़वाला वंश, गोविंद गोविंद चंद्र की जो पत्नी थी वो बुद्धिस्ट धर्म को फेवर करती थी और सारनाथ में एक ग्रांट उनका मिला है जो बताती हैं कि मैंने इस स्तूप को दोबारा बनवाया है।
मानने वाले जी। ओके। जी।
उनके जो वंशज जो स्टार्ट किया था चंद्रदेव, उन्होंने केशव की मूर्ति स्थापित की थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
सो you know ये भी कहना कि भाई हिंदू धर्म में एक गुट दूसरे के विरुद्ध था या लड़ते थे, that is also not true at all.
जी। बिल्कुल।
एक ही परिवार में आप विष्णु भक्त मिलेंगे, शिव भक्त मिलेंगे और बौद्ध धर्म को मानने वाले भी मिलेंगे।
हम्म हम्म। मानने वाले भी मिले मिले। मैम, एक चीज़ आपकी किताब पढ़ने के बाद हमें समझ आता है कि एक तो दिल्ली सल्तनत, जब दिल्ली सल्तनत का काल शुरू होता है 1206 से जो 1526 तक चलता है, जब तक बाबर आते हैं, इब्राहिम लोदी को हराते हैं, और उसके बाद मुग़ल काल आता है। इस दौरान काशी का जो एक तरह से हम देखते हैं कि बुरा वक्त शुरू हो गया, वो पिसकर रह गई मुग़लों में और जो बाहरी इन्वेडर्स थे उनके बीच में।
जी।
तो ये पूरा काल कैसे चला?
अच्छा।
मतलब पहले अगर हम बात करें दिल्ली सल्तनत की, उसके बाद हम आते हैं मुग़ल वंश पे।
अच्छा, मोहम्मद गौरी दिल्ली सल्तनत से पहले, और मोहम्मद गौरी ने गहड़वाल वंश के जयचंद को हराया था।
हम्म। जी।
हम्म।
So that is the time when Qutubuddin Aibak comes to Delhi, to Kashi.
Okay, Kashi.
और काशी में आ, उसके तुरंत बाद वो Delhi Sultanate की स्थापना करते हैं और वो Delhi Sultanate के प्रथम सुल्तान बनते हैं, qutubuddin aibak।
Aibak.
और आ, जो पर्शियन इतिहासकार हैं वो लिखते हैं कि जब qutubuddin aibak Kashi आए तो उन्होंने हज़ार मंदिरों को तोड़ा।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
अब ये हम नहीं कह रहे, ये उस समय जो पर्शियन इतिहासकार हैं उन्होंने कहा हज़ार मंदिर उन्होंने तोड़े।
हम्म, हम्म। इतिहास का 1194 में जब वो पहली बार आए।
हाँ, और वो और वो लूट लेके गए।
जी।
लेकिन जब हम ये लूट की बात करते हैं
हम्म, हम्म।
तो कुछ इतिहासकार कहते हैं वो तो लूट लेने ही आए थे, लेकिन हमको इस गलतफहमी में नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो उनका लूट तो लेके गए, लेकिन उनका उद्देश्य था धार्मिक, धार्मिक डायरेक्शन, धार्मिक आइडियोलॉजी।
हम्म। जी।
क्योंकि अगर पहली बार लूट लेके गए तो बार-बार तो मंदिरों में लूट बची नहीं ना, लेकिन मंदिरों पर बार-बार बार-बार प्रहार हुआ।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
सो दिस इज, हमको ये मतलब we have to be very careful कि that we do not get misled कि जो काशी पर बार-बार अत्याचार हुए, जो हमले हुए, qutubuddin aibak से लेकर औरंगजेब तक हमले ही हुए हैं और मंदिरों पर हमले हुए हैं ना।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अब हम ये नहीं मान सकते कि भाई qutubuddin aibak के बाद मंदिरों में तब भी धन था, कुछ नहीं था।
हम्म, हम्म।
और एक ही मंदिर, आप उदाहरण लीजिए, कोई भी मंदिर, वो बार-बार टूटता है, बार-बार बनता है, बार-बार टूटता है।
जी।
So this is a very very important aspect of the history of Kashi.
तो मैम अगर हम क्रोनोलॉजी वाइज बात करें कि पहले हम लोग म-, मोहम्मद गौरी के बेटे की बात करते हैं कि 1033 में आया, फिर उनके भांजा आया या भतीजा मोहम्मद गजनवी के, उसके बाद हम लोग बात करते हैं qutubuddin aibak की जो सल्तनत स्थापित हो गई।
वो मोहम्मद गजनवी के, जी जी, सल्तनत स्थापित हो गई।
उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं कि किस तरह से जो, अ, डिके है वो शुरू हो गया, कि किस तरह से जो है बुरा वक्त शुरू हुआ काशी का।
हाँ,
तो फिर ये कैसे आगे बढ़ता है, कौन-कौन से राजा किस-किस तरह से काशी में आते हैं और क्या-क्या होता है, अगर आप थोड़ा।
तो अ, सल्तनत पीरियड में अ, सबसे पहले हमने डिस्कस किया qutubuddin aibak, वो हज़ार मंदिर तोड़ते हैं और उनमें से हमारी आज की कहानी के लिए सबसे प्रसिद्ध था विश्वनाथ मंदिर।
हम्म, हम्म। qutubuddin aibak को। हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म। मंदिर।
अब विश्वनाथ मंदिर वो तोड़ते हैं, वो पहला विश्वनाथ मंदिर जिसके बारे में हमको पता है।
हम्म, हम्म। पता है।
अब qutubuddin aibak के बाद जिससे हमको संबंध है वो रज़िया सुल्ताना है।
ओके।
रज़िया सुल्ताना केवल चार वर्ष दिल्ली की गद्दी पर बैठी और उन चार वर्षों में उनको इतना संघर्ष करने पड़े क्योंकि उनका जो मंत्रिमंडल था, जो नोबल्स थे, वो हर वक्त उनके खिलाफ बगावत करते थे और उनको अपनी जान बचाने के लिए मुश्किल हो जाती थी।
हम्म हम्म। हम्म
लेकिन धर्म की विवशता और धर्म किस तरह से आपको प्रेरित करता है, उन चार वर्षों में उन्होंने समय निकाल दिया कि विश्वनाथ मंदिर जो qutubuddin aibak ने तोड़ा था, उस स्थान पर रज़िया मॉस्क बना दिया।
हम्म हम्म। ओके।
वो जो रज़िया मॉस्क है वो आज भी आप वहाँ पे देख सकते हैं।
हम्म। ओके।
अब अगर रज़िया ने वहाँ पर मॉस्क बना लिया तो वो स्थान तो हमारे पास रहा नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
तो इट इज़ सो इम्पोर्टेंट, उस स्थान के बगल में 18वीं शताब्दी में जयपुर के राजा ने एक छोटा सा मंदिर बनाया जो आज भी वहाँ पर है, वहाँ पे पूजा होती है।
हम्म। हम्म। जयसिंह की बात करें जी।
हाँ, तो आप इमेजिन करिए कि लोग कहते हैं कि हिंदूज को कोई सेंस ऑफ हिस्ट्री नहीं थी।
हम्म। हम्म हम्म।
ऐसी सेंस ऑफ हिस्ट्री जो सबको पता था कि भी यहाँ पे क्या हुआ है, वो दुनिया में मेरे को समझ नहीं आता कि कहीं और हो।
जी।
रज़िया तोड़ती है, मतलब qutubuddin तोड़ते हैं, रज़िया बनाती है और 18वीं शताब्दी में, लेकिन वो पता है कि यहाँ पे था और वो जो मंदिर बनाते हैं अभी भी आप देख सकते हैं, बाहर से आपको पता नहीं चलेगा कि वो मंदिर है।
बनाते हैं। 600 साल लग जाते हैं। था कुछ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
बाहर से बिल्कुल प्लेन दीवारें हैं, कोई कारीगरी नहीं है, क्योंकि उस टाइम भी डर था।
हम्म हम्म। मतलब एक मस्जिद टाइप लुक दिया गया है ताकि वो मंदिर ना लगे कि कोई तोड़ देगा।
हाँ। हाँ, कोई तोड़ देगा। So this was the fear even then.
कौन सा मंदिर है मैम वो अब अगर आज के टाइम?
It is called Adi Vishwanath.
Adi Vishwanath.
है नहीं वो आदि विश्वनाथ, लेकिन उसको नाम आदि विश्वनाथ दिया है क्योंकि यहाँ पे पहला आदि विश्वनाथ मंदिर था।
जी। मंदिर था।
तो नाम भी देखिए कैसे दिया।
हम्म हम्म।
So it is next to Razia mosque and it is called Adi Vishwanath because यहाँ पे हमारा पहला मंदिर था।
hmm hmm. था।
So this is the story that is there.
Okay.
Now shall we continue with the,
या बिल्कुल हुमायूं आते हैं उसके बाद हुमायूं जी।
हाँ हाँ, तो अ, उसके बाद एक्चुअली काशी में अ, जौनपुर से शर्की सुल्तान आते हैं और अ, अब मैं ये कह नहीं सकती कि अ, किसको श्रेय जाता है कि ज़्यादा नुकसान, हाँ, क्योंकि शर्की सुल्तान जो थे उनका कोई कम नहीं था।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। किसने नुकसान किया? <laughs> जी। हम्म हम्म।
अ, ऐबक तो तोड़ के चले गए, रज़िया ने वो स्थान ले लिया, लेकिन शर्की समय में हमारे पास, क्योंकि जो मैं कह रही हूँ उसके लिए हमारे पास एएसआई ने, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ब्रिटिश काल में रिकॉर्ड किया है।
जी। हम्म। जी।
तो ये आ, मैं इट्स नॉट मेड अप ना आप बता रहे हैं ना मैं बता रही हूँ, ये दस्तावेज़ और वो आप नेट पे भी देख सकते हैं।
हम्म हम्म। ब्रिटिश काल के रिकॉर्ड्स बता। जी।
तो शर्की समय में ये शुरू होता है कि काशी के मंदिरों को जो तोड़ा है या जो तोड़ रहे हैं उनके शेष ले जाकर जौनपुर में मस्जिदें बनाएं।
ओके।
हाँ, सो आ, सबसे प्रसिद्ध है लाल दरवाज़ा, और लाल दरवाज़ा की लाल दरवाज़ा मस्जिद, उसकी खासियत ये है कि उसकी दीवारों में और खंभों में मंदिरों के इंस्क्रिप्शंस भी अभी भी लगे हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। ओके। लाल दरवाज़ा के बारे में वैसे कहा जाता है कि आपकी किताब में कि आ, विश्वेश्वर मंदिर के भी उसमें मलबा उसका
बिल्कुल। सो uh, एक तो सबसे पहले uh, जो गहड़वाल वंश के विजय चंद्र थे, उन्होंने वहाँ पर कुछ मंदिर बनाए थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उन मंदिरों के लेके और उन मंदिरों के जो शेष लेके गए, तो वहाँ पे एक है कि जो भक्त आते हैं उन्होंने उनके नाम लिखे गए हैं कि ये ये आए थे तो वो वहाँ पे लेके गए।
हम्म ओके।
और जैसे आपने बताया कि एक आ, मंदिर था विशेश्वर मंदिर, और उसके जो पिलर्स हैं वो भी वहाँ पे ले जाए जाते हैं।
हम्म ओके।
और जो जिस व्यक्ति ने वो पिलर्स लेके गया उसका ग्रंथ हमारे पास है, और वो कहता है कि मैं यहाँ से आ, लाल दरवाज़ा मस्जिद पे लेके गया हूँ।
हम्म हम्म। ओके। ओके।
लाल दरवाज़ा मस्जिद में केवल गुंबद और एक दो आर्चेस, बाकी सारा लाल दरवाज़ा मंदिरों के पार्ट से,
अवशेषों से बना। तो ये हम लोग 1400 ईस्वी के आसपास की बात कर रहे हैं और वो जो है काशी से 70 किलोमीटर दूर जौनपुर तक लेकर गए ताकि उस मलबे से मस्जिदें जो है वो बनाई जा सके।
हाँ, मलबा नहीं था, वो मंदिर के पार्ट्स थे।
हाँ, मंदिर के अवशेष थे।
और एक मंदिर नहीं, एक मंदिर नहीं, पिलर्स को आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगी ये यहाँ से आया है, ये यहाँ से आया, बिल्कुल स्पष्ट है।
<laughs> जी। हम्म हम्म। हम्म
और शर्की सुल्तान की एक और विशेषता थी कि ना केवल वो काशी से लेके गए, लेकिन जौनपुर के आसपास जो भी मंदिर थे उनको भी उन्होंने मस्जिद में कन्वर्ट किया।
हम्म ओके।
अटाला देवी मंदिर जयचंद ने बनाया था, इट बिकम्स अटाला देवी मस्जिद। अब वो नाम भी नहीं चेंज करते, तो नाम वही रखेंगे, बस मंदिर की जगह मस्जिद।
ओके। ओके।
So this no it it makes us understand what is the psychology at work.
नाम दे देंगे। हम्म।
मतलब ये हमको समझना पड़ेगा कि अगर आप किसी मंदिर को तोड़ के मस्जिद बना रहे हो, लेकिन हमेशा आप नाम वही रखेंगे, gyanvapi masjid.
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
gyanvapi masjid का मतलब क्या है?
जी।
So this is the story that is there.
Jaunpur में और भी कई मस्जिदें रही होंगी जिनको तोड़ा गया।
जी जी जी, पाँच छः मैंने आ, उसके बारे में
बिल्कुल। एक का आप जिक्र करते हैं मस्जिद खलीस मुखलिस, जौनपुर में ही है।
बिल्कुल, हाँ हाँ
विजय चंद्र गढ़वाला मंदिर जो बनाया था विजय चंद्र गढ़वाला ने, उसके ऊपर वो बनी है।
बिल्कुल,
तो ऐसी और भी यानी कि कई मस्जिदें हैं,
सारी जो हैं they are all built on ruins of temples.
मंदिर, Ruins of temples.
अब इस विषय में अब मैं हुमायूं के बारे में बताना चाहूँगी।
हम्म हम्म। जी।
तो हुमायूं ईस्टर्न इंडिया में अफगानों के साथ लड़ रहे थे, तो वो शेरशाह के वंश के साथ, तो वो काशी आते हैं और वो वहाँ से सारनाथ जाते हैं। सारनाथ में एक स्तूप था और वो स्तूप कहते हैं कि इस स्थान पर गौतम बुद्ध अपने जो पहले डिसाइपल्स थे उन उनसे मिले थे।
जी। जी, उनसे मिले थे।
तो वहाँ पे बाद में थर्ड फोर्थ सेंचुरी में एक स्तूप बना दिया था।
हम्म हम्म।
अब हुमायूं को उस स्तूप से क्या लेना देना मुझे नहीं समझ, लेकिन वो स्तूप पे चढ़े, देखा और उसके बाद आ, उस स्तूप के ऊपर एक रेक्टेंगल स्ट्रक्चर बना दिया जिसका उससे कोई मेल नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। ओके।
तो मतलब इन द सेंस कि भाई हम यहाँ पे आए थे, हमने अपना झंडा यहाँ पे गाड़ा है।
गाड़ दिया।
सो you know मतलब I really can not explain this except by a religious ideology that is at work.
बिल्कुल। तो हुमायूं के बाद मैम हम लोग देखते हैं कि अकबर का काल आता है, मुगल अगर हम शासन की बात करें तो अकबर के काल के दौरान कई सारी कहानियाँ हैं।
जी जी जी।
मतलब ज़्यादातर लोगों को लगता है कि अकबर ने जो है हिंदू धर्म के लिए मंदिरों को प्रिजर्व करने के लिए काम किया बीच में, लेकिन एक जो आपकी किताब से हमें कहानी पता चली वो ये थी कि जब अकबर पहली बार बनारस जाता है तो वो बनारस को लूटने का आदेश देता है। वो क्या कहानी थी?
एक्चुअली क्या था कि उनके उन्होंने अपने ऑफिसर को भेजा और ऑफिसर के खिलाफ बगावत हो गई तो दोबारा भेजा, तो जो नागरिक थे उन्होंने शहर के गेट बंद कर दिए ताकि वो मुगल सेना अंदर ना आए।
हम्म हम्म। जी।
तो अकबर ने क्रोध से उस पर you know जो भी ऑर्डर वगैरह दिए। लेकिन बाय एंड लार्ज वो घटना छोड़ के जब वो एन अकबरी में भी रिकॉर्डेड है कि सिटी, हाँ, कि city closed its doors on मतलब रिकॉर्डेड है, it is not something that you know.
आईन अकबरी। हम्म। हम्म। hmm. बिल्कुल।
But अगर हम मुग़ल काल की बात करें तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा राहत हिंदू धर्म को अकबर के टाइम पे ही मिली।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
इसमें भी दो विचारधाराएं हैं, आ, क्योंकि कुछ लोग कहेंगे कि जब उन्होंने चित्तौड़ पर आक्रमण किया तो आ, हाथियों को चला दिया और तीस हज़ार चालीस हज़ार लोगों की जान गई।
हम्म हम्म। मौत हो गई।
ठीक है, एक वो पक्ष है अकबर का, और दूसरा पक्ष ये है कि अब हम काशी की बात करें तो जो दो प्रसिद्ध मंदिर हैं अकबर के टाइम वो बने। सबसे पहला है बिंदु माधव। बिंदु माधव टेम्पल जो था वो अकबर के टाइम से पहले तीन चार बार उसको तोड़ा गया था, उस पर आक्रमण हुआ था, ठीक है। और अकबर के टाइम अकबर के मनसबदार राजा मानसिंह ने उसको आखिरी बार बनाया, बहुत विशाल।
बनाया। हम्म
अब यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगी कि ये हमको ध्यान रखना चाहिए कि जब हम कहते हैं कि अकबर के राजपूत और हिंदू मनसबदार थे, तो हमको ये भी ध्यान रखना है कि वो जो अकबर के शासन में अकबर के साथ काम कर रहे थे वो अपना धर्म नहीं भूले। ये नहीं हुआ कि भाई वो you know they became Mughal officers. जहाँ पर उनको मौका लगता था वो अपने धर्म और अपनी संस्कृति और सभ्यता की रक्षा करते थे। तो मानसिंह ने अकबर के शासनकाल में बिंदु माधव मंदिर जो चार पांच बार पहले ही टूट चुका था, एंड जो बिंदु माधव मंदिर है उसका विवरण टेवर्नियर, फ्रेंच ट्रैवलर टेवर्नियर और बर्नियर ने किया है, और वो कहते हैं कि क्या शानदार मंदिर है और इसके बगल में you know पाठशाला बनाई है, इट्स ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन.
जी।
तो वो मानसिंह ने बनाया। और अकबर के शासनकाल में ही एक उनके दूसरे मनसबदार टोडरमल ने नारायण भट्ट के साथ मिलकर विश्वनाथ ज्ञानवापी मंदिर।
विश्वनाथ मंदिर। हाँ जी।
यहाँ पर मैं एक दो चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगी कि you know हमारी जो ट्रेडिशनल इंटेलिजेंसिया है, हमारे आ, बहुत इम्पोर्टेंट बुद्धिजीवी वर्ग था जिसका मुग़ल साम्राज्य और मुग़ल दरबार से कोई लेना देना नहीं था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उन्होंने उन हालातों में इस धर्म की, इस सभ्यता की रक्षा कैसे की, इसके बारे में मैं कहना चाहूँगी। मध्यकाल में डेक्कन से छः परिवार बनारस आए। तो आप इमेजिन करिए, मध्यकाल में छः परिवार अपना घर छोड़ के यहाँ पर आ रहे हैं दक्कन से।
दक्कन से।
और ये तो है नहीं कि कोई राजा यहाँ पे उनका वेट कर रहा था कि उनका स्वागत करे, धन दे। It was very very difficult. लेकिन उनको लगा कि हमको काशी जाना है, क्योंकि Kashi is a centre of Hindu civilization.
ओके।
तो ये छह परिवार आते हैं, उनमें सबका बहुत इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन है। मैं सिर्फ एक परिवार के बारे में बोलूँगी, वो है भट्ट फैमिली,
जी, नारायण भट्ट फैमिली।
नारायण भट्ट फैमिली। और नारायण भट्ट की का परिवार देव बहुत बड़े विद्वान थे और उनके जो ग्रंथ उन्होंने लिखे हैं काशी में, काशी पर नहीं लेकिन धर्म पर जो ग्रंथ लिखे हैं वो हमारे पास अभी भी हैं।
जी।
तो आ, ये जो नारायण भट्ट हैं, ये सोचते हैं कि अब हमको मंदिर बनाना है। तो वो मिलते हैं टोडरमल से और वो कहते हैं कि हमको ज्ञानवापी मंदिर दोबारा बनाना है। अब कहाँ बनाना है? अब हमारा जो विश्वनाथ मंदिर था, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में एक विश्वनाथ मंदिर था जिसको सिकंदर लोधी ने तोड़ा था।
जी।
तो अब वो खंडर में पड़ा है और हिंदू मान्यता ये है कि एक बार एक स्थान धर्म का हो गया तो उसको हमेशा वो भगवान का स्थान रहता है। तो नारायण भट्ट और टोडरमल कहते हैं कि भाई हम ये स्थान कैसे छोड़ सकते हैं, हमको ये याद रखना है कि लाखों लोगों ने यहाँ पर आकर भगवान के सामने सिर झुकाया होगा, प्रार्थना की होगी, तो हम मंदिर इसी स्थान पर बनाएंगे। तो आप इमेजिन करिए कि जो मंदिर सिकंदर लोधी ने तोड़ा था, नारायण भट्ट और टोडरमल उसी स्थान पर मंदिर बनाते हैं।
ओके।
एंड उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करते हैं। और इस परिवार, उनके ग्रेट ग्रैंडसन,
जी।
उनके ग्रेट ग्रैंडसन वो भी काशी में रहते थे। जब शिवाजी आगरा से भाग रहे थे तो कहा जाता है कि गगा भट्ट ने उनकी मदद की ताकि वो दक्षिण सुरक्षित पहुंच जाएं।
पहुँचे।
उसके बाद गंगा भट्ट जाते हैं पैठन, क्योंकि उनको अपने जो मंदिर है उनका भवानी मंदिर परिवार का, वहाँ पे जाके पूजा करनी।
पूजा करने।
तो वहाँ से वो शिवाजी को मिलने जाते हैं और शिवाजी को, शिवाजी कहते हैं मेरे को हिंदू हिंदवी स्वराज्य स्थापित करना है, उन्होंने पहले ऐलान कर दिया था। तो गगा भट्ट बोलते हैं कि आपको वैदिक नियमों के अनुसार आपको पहनाना है ताज। तो वो वहाँ वापस आते हैं काशी और वो स्टडी करते हैं पुरानी टेक्स्ट वगैरह कि कैसे होता है, कैसे राजा का होता है, अभिषेक होता है।
अभिषेक होता है।
Then he prepare the thing, goes back and presides over the Abhishek of Shivaji.
Shivaji. तो मतलब इस तरह से जो फैमिली थी नारायण भट्ट की, उनका एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है काशी के इतिहास में।
और उसी परिवार के डिसेंडेंट्स ने अब जब अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हुई तो उसी पर, परिवार के एक सदस्य ने उसमें भी भाग लिया।
जी। मतलब उनकी पीढ़ी को भी बुलाया गया।
हाँ, और वो very important, he was 92।
ओह!
मतलब इन द सेंस कि आ, हमारे को ना इन लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है उसको हम भूल गए हैं, because these are the people who kept that tradition and that संस्कृति अलाइव।
हम्म हम्म।
और ये कहना कि भाई राजा अलग था, पंडित अलग थे और प्रजा अलग थी, उनमें कोई तालमेल नहीं था, ये सब ने मिलकर इस समाज को जीवित रखा है, इस सभ्यता को जीवित रखता है। You can not say only one person contributed, क्योंकि देखिए मुगल मनसबदार वो मंदिर बना रहे हैं, ट्रेडिशनल इंटेलिजेंसिया वो शिवाजी का अभिषेक कर रही है, और you know अयोध्या में now the so this is something that we really have to you know appreciate.
बिल्कुल। जी। appreciate या मैम, एक चीज़ आपकी किताब में जब हम अकबर के काल में बनारस की बात कर रहे हैं तो एक जैन मुनि का जिक्र आता है जिनका नाम है हीर विजया सूरी।
जी।
तो इन जैन मुनि का अकबर की लाइफ में ऐसा क्या रोल रहा कि जो पर्युषण पर्व होता है जैन जैनीज़ के लिए, उस दौरान 12 दिन के लिए उन्होंने किसी भी तरह का जो एनिमल स्लॉटर है यानी जानवरों की हत्या है उसको बंद करवा दिया। क्या था वो असल में, ऐसा क्या क्लोजनेस थी?
Actually Akbar was very curious, उनको रुचि थी कि भाई जानना है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो कहा जाता है कि उन्होंने जैन मुनियों को गुजरात से बुलाया आगरा, क्योंकि वो आगरा रहते थे, और उनको छः महीने लग गए आगरा पहुंचने में, क्योंकि फुट पे आना था, चल के आना था।
हम्म। हम्म।
तो वो आते हैं और वो अकबर को, अकबर इज़ इम्प्रेस्ड, और वो बताते हैं कि आ, आ, और वो कहते हैं कि हम राजा से कभी कुछ लेते नहीं हैं, तो हम सिर्फ विद्या देते हैं, लेकिन उसके बदले में हम कुछ नहीं लेते। और हम आपसे ये अपील करते हैं कि आप एक तो हमारे जो शत्रुंजय पर्वत है उसके आसपास आप हत्या ना करवाएं जानवरों की, जो हमारे पवित्र स्थान हैं। और दूसरी बात है, ये ट्वेल्व होली डेज़ हैं, इस पर भी कोई एनिमल स्लॉटर, हाँ।
जीव हत्या नहीं होनी चाहिए।
लेकिन आ, अब एक्चुअली क्या है कि अकबर के आदेशों का कितना पालन हुआ, दैट इज़ डिबेटेबल, क्योंकि अकबर ने तो आदेश दे दिए, अब उस उनका पालन हुआ कि नहीं हुआ उसका मैं उदाहरण देती हूँ।
हम्म
अकबर के बारे में हमने सुना है कि उन्होंने यात्री कर, पिलग्रिमेज टैक्स हिंदू से हटा दिया था, जजिया और यात्री पिलग्रिमेज टैक्स। लेकिन शाहजहां के समय एक विद्वान, वो भी काशी के थे, तो वो शाहजहां के दरबार में जाते हैं और वो कहते हैं काशी और प्रयाग में जो यात्री जाते हैं, पिलग्रिम्स जाते हैं, उनका पिलग्रिम टैक्स आप हटा दीजिए। लेकिन अगर अकबर ने हटा दिया था तो शाहजहां को दोबारा
जी
क्यों हटवाने के लिए अपील की गई?
अपील की गई।
तो शाहजहां मान जाते हैं, लेकिन ये इंसिडेंट, ये घटना कि शाहजहां ने पिलग्रिमेज टैक्स हटा दिया है, ये पर्शियन किसी इतिहास में नहीं मिलेगा आपको।
ओके।
क्योंकि क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि शायद शाहजहां को अपनी छवि का ख्याल था that he should not, he should be seen as a Muslim king.
Okay.
तो वो पिलग्रिमेज टैक्स हटा दिया, उसके बारे में कोई जिक्र ही नहीं है किसी। हमको पता कैसे चलता है? जब कविंदाचार्य वापस काशी आते हैं तो लोगों में इतना उत्साह है, कितना बड़ा काम हो गया, और पूरे देश से उनको लोग आते हैं, उनकी बधाई वगैरह करते हैं। तब हमको पता चलता है कि पर्शियन अकाउंट्स में, पर्शियन इतिहास जो उस टाइम लिखे गए थे, उनमें संस्कृत विद्वान, धार्मिक नेताओं, उनको केवल एक निंदा की तरफ से पेश किया गया कि मैं ये तो आते थे, गाते थे दरबार में और पैसे लेके चले जाते थे। तो it was you know denigration of a great tradition which was there in the Persian writing. तो आ, ये कॉन्टेस्ट जो है मध्यकाल में, ये कॉन्टेक्स्ट हमेशा चलता रहा कि भाई you know you are not willing to recognise कि भाई that those people are worth something और आपने उनके लिए कुछ किया है।
जी। अब ये तो अकबर काल की हमने बात की, इसके बाद जहांगीर का काल आता है। जहांगीर के काल के दौरान भी हम देखते हैं कि काशी से अगर हम हटें तो पुष्कर में जो मंदिर था जिसको वराह अवतार का, विष्णु भगवान का जो वराह अवतार है उसका मंदिर कहा जाता था, तो वो वहाँ जाता है, वो देखता है कि वहाँ पे वराह अवतार की मूर्ति है और उसको नष्ट करवा देता है।
बिल्कुल, वराह मंदिर, हाँ। बिल्कुल।
वो क्या कहानी थी?
और
क्या मतलब जहांगीर के दौरान काशी और बाकी जो हिंदू मंदिर थे प्रोमिनेंट, उस दौरान कैसी अ, हालत रही?
अच्छा, इसमें कोई विवाद की बात नहीं है, क्योंकि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा लिखी है, तो उसमें वो लिखते हैं कि मैं पुष्कर गया और मैं उस मूर्ति को देखकर मैं तो बर्दाश्त नहीं कर पाया और मैंने ऑर्डर किया कि इसको नष्ट किया जाए।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
So he was very intolerant towards image worship.
हम्म
और वो कहते हैं कि मैं मथुरा भी गया, क्योंकि मथुरा में अकबर के समय राजपूत मनसबदारों ने कुछ मंदिर बनाए, तो कहते हैं कि मैं गया और मैं तो वहाँ पे भा, भाग के आ गया क्योंकि वहाँ पे तो सांस नहीं ले सकते थे, क्योंकि चमगादड़ों ने उसमें अपना घर बनाया।
हम्म हम्म, बिल्कुल। घर बना रखा।
So you know he was not. Now there is a record that he met a saint Jadroop, Gosai Jadroop, जिसके बारे में जहांगीर खुद लिखते हैं कि मैं इतनी बार उनसे मिला।
जदरू। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन फाइनली वो लिखते हैं कि मैं उनसे क्यों आकर्षित हुआ, क्योंकि उनको नॉलेज थी science of Vedanta, Which is the science of Sufism.
ji. हम्म।
तो वो वेदांत का तुलना कर रहे हैं सूफिज्म, और कहते हैं इसलिए वो आकर्षित हुए थे उनसे।
हम्म हम्म। बिल्कुल। तो मैम हम लोग जब अ, साथ देखते हैं, ये जब आपकी किताब पढ़ रहे हैं तो उसमें कई जगह हम देखते हैं कि अकबर है तो एक जैन मुनि है, जहांगीर है तो एक हिंदू सेंट है, और उसके अलावा पंजाब के साधु जो जखबार साधु हैं उनका भी जिक्र आता है।
हाँ, जद्रुप, हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड।
तो ये साधुओं का क्या उस वक्त रोल रहा है?
एक्चुअली जो मेरे को समझ है, आ, लोगों में उनकी बहुत मान्यता थी।
हम्म हम्म। जखबार अच्छा पंजाब, ठीक।
कोई भी साधु हो, कहीं भी जैन्स हों, you know Jadroop हों या जोगीज ऑफ जगभार।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। या जखबार। हम्म।
एक्चुअली डेरा था जोगीज का पंजाब में, और मध्यकाल में जो हमको कुछ लेख मिलते हैं वो बताते हैं कि इनकी इनकी फॉलोअर्स हज़ारों में थे, बहुत लोग आते थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
तो इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बी एन गोस्वामी ने और जे एस ग्रेवाल ने उनके डॉक्यूमेंट्स जो उनके पास थे उनका अध्ययन किया और उनको प्रकाशित किए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
तो आ, वो दिखाते हैं कि अकबर पहली बार इनसे मिलते हैं और इनको ग्रांट लेते देते हैं और उसके बाद दो तीन बार मिलते हैं।
देते हैं।
अब सबसे इम्पोर्टेंट है औरंगज़ेब का।
औरंगज़ेब का काल।
तो औरंगज़ेब उनको लिखते हैं कि मेरे को बहुत फाइन, फाइन रिफाइंड मर्क्यूरी चाहिए।
हम्म।
अब जो मैं समझ रही हूँ ये मेडिकल पर्पसेस के लिए होती है।
Okay.
So he wanted that, और उसको मिली, उनको मिली या ना मिली मैं नहीं कह सकती, लेकिन उसके तुरंत बाद उन्होंने जो ग्रांट्स दिए थे अकबर ने उनको रोक दिया। So we have to understand that it was not just temples that Aurangzeb destroyed,
hmm, hmm.
that even land, और कितना लैंड ग्रांट्स दिए होंगे जोगीज को,
हम्म।
कोई ये तो है नहीं कि पूरा बीघा पंजाब दे दिया उनको, पूरा, अ, सूबा पंजाब।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
It was a small amount, but even that he was not willing to tolerate.
बादशाह नामा की बात होती है जहांगीर के काल के बाद, जिसमें हमें शाहजहां के काल के बारे में पता चलता है और काशी के इतिहास को लेकर भी हमें कुछ जानकारी मिलती है। तो उसमें हमें पता चलता है कि किस तरह से शाहजहां ने जो ग्रांट्स दी थी, अ, मंदिरों को या किसी भी तरह की, तो उसको वापस ले लिया। और उसके अलावा ये भी हमें पता चलता है कि मंदिर तोड़वाए गए और 80 साल तक उसके बाद कोई मंदिर नहीं बना। तो ये क्या चीज़ें थी Shahjahan का?
Actually Shahjahan के टाइम पर जितने मंदिर तुड़वाए गए वो फरमान जारी है।
हम्म, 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 हम्म,
So it is 76 temples were destroyed in Banaras.
Okay.
कौन से ये 76 टेम्पल्स थे?
हम्म, हम्म,
अ, जो पहले समय किसी समय लोगों ने शुरू कर दिया होगा बनाना।
हम्म,
अब qutubuddin aibak ने 1000 टेम्पल्स तोड़े, उसके बाद टेम्पल्स टूटते गए, लोग बनाते गए, और शाहजहां 76 टेम्पल्स को ऑर्डर करते हैं जो नए बन रहे थे या बन चुके थे।
जी।
तो वो इसका मतलब ये है कि टेम्पल्स तोड़ने का सिलसिला कभी ख़त्म नहीं हुआ और बनाने का सिलसिला, And it's all documented.
बनाने का सिलसिला। Hmm, hmm, hmm. Ma'am, अगर हम मुगल काल की बात करें तो औरंगज़ेब का काल सबसे ज़्यादा भीषण काल माना जाता है प्रोमिनेंट हिंदू मंदिरों के लिए, क्योंकि वो बिल्कुल रीसेंट हिस्ट्री में आता है, जिसमें हमें पता चलता है कि किस तरह से जो, अ, मथुरा का मंदिर था वो तोड़ा गया, उसके अलावा दोबारा से काशी विश्वनाथ को तोड़ा गया, वहाँ पर एक मस्जिद बनवा दी गई।
बिंदु माधव।
बि-, अ, बिंदु माधव मंदिर के बारे में आप बात कर रहे हैं अपनी किताब में। तो औरंगज़ेब का काल जो था वो किस तरह का था बनारस के लिए?
भीषण, मतलब इसमें कोई दो राय नहीं थी दैट, uh, ही डिस्ट्रॉयड बनारस।
हम्म। हम्म। हम्म।
और, uh, 18वीं शताब्दी तक जब हम आते हैं तब बनारस में कोई मंदिर बचा नहीं था।
हम्म। हम्म, हम्म।
औरंगज़ेब के बारे में हम डिस्कस करते हैं अभी। 18वीं शताब्दी में जब worst of Aurangzeb was over, तब सर्वे किया जाता है कि कोई प्राचीन मंदिर वहाँ पर खड़ा नहीं है। और एक उदाहरण मैं देना चाहूँगी, कर्दमेश्वर मंदिर।
ओके।
तो 18वीं शताब्दी में जब लोगों को लगा कि अब हम दोबारा बना सकते हैं, तो वो एक मंदिर बनता है।
हम्म।
तो हम सोचते थे कि ये पहला मंदिर है जो बन रहा है 18वीं शताब्दी में। लेकिन जब इतिहासकारों ने उस मंदिर को ध्यान से देखा, उन्होंने कहा ये असेंबल्ड मंदिर है।
हम्म।
मतलब कि पहले जो टूटे हुए शेष थे उनको जोड़ के बनाया गया है।
ओके।
तो it is also very extraordinary. और उस मंदिर पर दीवारों पे खंडित मूर्तियां वगैरह सब इस्तेमाल की गई हैं, because that was, they had forgotten what a temple looks like.
Okay.
और जो टेम्पल को डिसमेंटल किया गया था उसको उन्होंने जैसे उनको याद रहा वैसे उनको बनाया। आप इमेजिन करिए, टेम्पल को वो खुद डिसमेंटल कर रहे हैं और जब उनको लगता है कि अब हम इसको खड़ा कर सकते हैं, लेकिन वो भूल गए थे कि इसको कौन सा पीस कहाँ लगाना है, तो वो जैसे उनको समझ आई वैसे उन्होंने बनाया।
जी। जी।
औरंगज़ेब का जो पीरियड है, it is, I think I don't, it is probably the worst, uh, because, uh, he destroyed the Bindu Madhav temple, he destroyed the Gyanvapi temple, and he was so hostile uh, to, you know, everything that was non-Islamic.
या hmm, hmm. hmm. hmm.
तो बिंदु माधव के बारे में मैंने आपको बताया कि uh, मान सिंह ने लास्ट टाइम बनवाया था और उसके बाद औरंगज़ेब ने तुड़वाया, और जो मस्जिद उन्होंने वहाँ पे बनवाई वो अभी भी वहाँ पे है। और Gyanvapi तो हमको पता है, वो जो फरमान है उनका कि भाई ये मंदिर को तोड़ा जाए, फिर फरमान दूस उनको रिपोर्ट की जाती है कि मंदिर टूट गया है, so the order has been implemented. So you know, this is the story of now related to this.
हम्म।
अगर आप सोचते हैं कि भाई मंदिर तोड़ दिया गया और उस स्थान पर मस्जिद बन गई है तो वहाँ पर कहानी ख़त्म होती है, ऐसा नहीं है। 1809 में एक बहुत भयानक
हम्म।
धर्म युद्ध होता है, 3 दिन तक चलता है,
ओके, मतलब एक तरह से हिंदू मुस्लिम दंगे जिनको हम कह सकते हैं।
एक तरह से नहीं, पूरा क्लियर,
अच्छा, मतलब बिल्कुल हाई स्केल पे।
हाँ, लेकिन 3 दिन था।
ओके। हम्म।
और I don't want to get into that, लेकिन आ, उस 3 दिन के संघर्ष में
हम्म।
कहा जाता है कि gyanvapi masjid को ठेस पहुंचाया और जलाया भी, और काशी में पचास मस्जिदें और भी तोड़ी गई।
ओके। हम्म।
So it was an open Hindu Muslim conflict. और जो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट थे और uh, दूसरी साइड पे गौ हत्या की गई और गौ हत्या का you know Ganga में
हम्म, प्रभावित कर दिया।
हाँ, और जो बहुत से लोग फिर उन्होंने भूख हड़ताल की गंगा पे बैठ के, उन्होंने कहा अब गंगा तो गंगा रही नहीं, you know, और uh, मतलब they would not eat, they would not, they were on fast. फिर डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट कहते हैं कि भाई आप अपने आप को कष्ट क्यों दे रहे हैं, आपने तो ये नहीं किया, हम चाहते हैं कि आप वापस अपना पुराना जीवन स्टार्ट करें और मंदिरों में पूजा करवाएं, दुकानें खुलवाएं। So that was a very very bloody war of the lath.
हम्म।
तो ये तीन दिन का भयानक संघर्ष था और जिसमें gyanvapi masjid ऑलमोस्ट जलाई गई।
ओके।
और जो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट थे आ, उनके खत हमारे पास हैं और उन्होंने कहा कि ये मस्जिद, ये स्थान मुस्लिम्स को इसलिए प्रिय है क्योंकि यहाँ पर एक मंदिर था और यहाँ पर संघर्ष होता रहेगा, तो मैं ये रेकमेंड कर रहा हूँ कि एक पार्टी को यहाँ से हटाओ और तभी शांति होगी।
ओके।
लेकिन जो दूसरा पक्ष था उन्होंने कहा नहीं, ब्रिटिश राज्य जो है वो एक सबके लिए निष्पक्ष है, तो हम एक साइड को इतना सपोर्ट नहीं कर सकते, तो वो हम दोनों को वहाँ पे रहने देंगे।
नहीं, नहीं, जिससे वो कन्फ्लिक्ट जो है वो अभी तक चला आ रहा है।
कभी तक चल रहा है।
<clears throat> एक चीज़ आपकी किताब में जिक्र आता है कि जब kashi vishwanath mandir तोड़ा गया औरंगज़ेब के काल में, तो जो शिवलिंग था जनाना वापी में उसको छुपाया गया। तो वो कहानी जब हम देखते हैं तो हमें एक प्लाइट ऑफ डेटीज़ के बारे में एक पता चलता है कि किस तरह से मंदिरों में जो भगवान का असल रूप अंदर है उसको बचाया जाता था।
हाँ, हाँ।
ना सिर्फ kashi vishwanath, जहाँ जहाँ भी ऐसी चीज़ें हुई हैं, अगर आप वो कहानियाँ कुछ हमें बताना चाहें।
क्योंकि हम बिंदु माधव की बात कर रहे हैं, वो वहाँ से हटाई गई और एक व्यक्ति के घर में छुपाई गई और आज तक वो मूर्ति उस व्यक्ति के घर में है।
हम्म, हम्म। ओके। ओके।
क्योंकि जब बिंदु इमेजिन करिए कि वहाँ से हटाई गई, तो ये कहानी मतलब इन द सेंस कि जब मध्यकाल में मंदिरों पर प्रहार होता है तो मंदिर तो कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि इतने विशाल मंदिर थे।
हम्म, हम्म।
तो मंदिर में जो चीज़ प्रिय है आप उसी को प्रोटेक्ट करेंगे तो उसको लेके भागेंगे। तो अनगिनत कहानियां हैं कि पुजारी जंगल में भाग गए, कभी भक्त लेके भाग गए।
हम्म।
और एक कहानी है जैसे रंगनाथ की, तो वो जो प्रोसेशनल डीटी थी, तो उनको तीन पुजारी लेके भागे, बीस साल वो जंगल में रहे और जंगल में किस तरह रहे, दोनों की, दो लोगों की मृत्यु हो गई।
जी। हम्म।
और जो सबसे छोटा था, जब तक वो वापस पहुंचता है तो वो बूढ़ा आदमी हो गया था। तो मंदिर में उसको किसी ने पहचाना नहीं और कहते हैं कि हम तुमको अंदर नहीं आने देते। तो उन्होंने कहा ये मूर्ति है, इसको लेके मैं भागा था।
बिल्कुल।
तो उस टाइम तक उन्होंने नई मूर्ति स्थापित कर दी थी। तो वो कहते हैं कि हमको क्या पता कि ये पुरानी मूर्ति है, कौन इसको पहचानेगा। तो जो कहता है कि जो धोबी इस भगवान के कपड़े हर रोज़ धोता था उसको बुलाइए, क्योंकि वो तो भगवान को पहचानेगा।
धोता था।
तो मतलब वो उसको बुलाते हैं, वो पहचानता है। It is such a painful story. Bharat केवल एक देश नहीं है जहाँ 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 पे संस्कृति सभ्यता पर अटैक हुआ है, लेकिन अक्सर बाकी देशों में वो अपनी हार मान गए।
हम्म।
भारत हार नहीं माना, लेकिन क्रिपल हो गया, you know, मतलब वो स्ट्रांग नहीं रहा, लेकिन
फिर भी जितना हो सका अपने बचाया गया उन चीज़ों को।
जितना हो सका बचाया गया।
kashi vishwanath mandir में जो शिवलिंग था, जो मैं जनाना वापी जिसको छुपाया गया, उस दौरान क्या घटनाएं हुई थी, अगर आप कुछ प्रकाश डालें।
हाँ, देखिए उसके उसके बारे में क्लैरिटी नहीं है।
जी।
आ, कुछ लोगों का कहना है कि <clears throat> मंदिर आ, कि वो ज्ञानवापी वेल कुएं में डाल दिया।
जी।
कुछ लोगों का कहना है कि जब औरंगज़ेब ने मंदिर तोड़ा तो जो पुजारी था वो शिवलिंग को गले लगाकर अपनी कुटिया में ले गया।
हम्म हम्म। ओके।
और उनकी कुटिया मंदिर से बिल्कुल पीछे थी और वहाँ पर जो मुस्लिम और या मुग़ल सेना थे, सैनिक थे, उन्होंने चुपचाप रहे और उनको वहाँ पे पूजा करने दी।
जी।
और जब अहिल्याबाई ने अपना मंदिर बनाया तो अगर आप देखेंगे तो वो शिवलिंग मंदिर के केंद्र में नहीं है, it is on one side.
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
कहा जाता है कि वहाँ पर पुजारी का हट था, कुटिया थी, तो इसलिए उन्होंने कहा कि इसको हम यहीं पे स्थापित करेंगे।
ओके। यहीं पर स्थापित कर।
लेकिन बहुत कहानियाँ हैं कि गाँव कुएं में डाला, एक कहते हैं कि, और अब जब खुदाई हुई है अब तो वहाँ से ही सच निकलेगा, अब वहाँ पे सर्वे होगा ना,
हम्म हम्म।
जी।
तो तब पता चलेगा।
कुछ नए नए इतिहासकार भी हैं अभी आज के ज़माने में जिनका ये कहना है कि औरंगज़ेब ने मंदिर इसलिए तोड़ा था गुस्से में आकर कि किसी महिला का अपहरण कर उसका बलात्कार किया गया था।
ये जो कहानी है,
ये जो इतिहासकार हैं जो बताते हैं उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ये जो कहानी है ये कम से कम पचास साल पहले आ, किसी कांग्रेस नेता ने गढ़ाई थी। उनका कहना था कि एक राजा रानी थी जो वहाँ से जा रही थी और मंदिर के पुजारियों ने उसका बलात्कार किया और उस गुस्से में फिर औरंगज़ेब ने कहा कि इसको तोड़ा जाए। बट ये बिल्कुल बेबुनियादी है, क्योंकि जिन लोगों ने ये घड़ी कहानी घड़ी थी उन्होंने बाद में कहा था कि भाई हाँ हमने किया है, इसका कोई सबूत नहीं है। और जब फरमान बोल रहा है और औरंगज़ेब ने इतने मंदिर तोड़े, क्या सब जगह ये बलात्कार की कहानी है? और जब फरमान बोल रहा है कि आदेश दे रहा है कि ये तोड़ना है और इम्प्लीमेंट हो गया, so it is you know ये मतलब कि ये एक वर्ग है जो ये मानना नहीं चाहता कि धार्मिक विचारधारा के कारण मंदिर टूटे।
हम्म। ठीक।
You know अब बिंदु माधव टेंपल अगर चार बार पहले टूटा तो उसमें क्या धन रह गया था?
हम्म।
वो तो विचारधारा की वजह से टूटा। Gyanvapi क्यों?
हम्म।
विचारधारा की वजह से।
ज़्यादातर लोगों का ये भी मानना है कि जो मंदिर के अंदर नंदी भगवान, जो पुरानी मूर्ति नंदी भगवान की है, वो मस्जिद की तरफ देख रही है और उनका अभी भी ये बिलीफ है कि मस्जिद की तरफ ही असली जो विश्व विशेश्वर मंदिर है वो मस्जिद की तरफ है।
बिल्कुल
तो वो कहाँ से नैरेटिव आता है, क्या चीज़ें हैं, अगर आप थोड़ा।
नहीं, वो तो we will have to wait for the ASI report, क्योंकि वो एरिया अभी एक्सकवेट नहीं हुआ है।
hmm hmm हम्म हम्म
लेकिन लोग कहते हैं नंदी वेट कर रही है, लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है ये जो नंदी है ये आई थिंक उन्नीसवीं शताब्दी में नेपाल के राजा ने दी थी।
हम्म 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 जी।
लेकिन उस तरफ मुंह क्यों है? क्योंकि मंदिर तो वहाँ पे था ही ना।
ओके।
इसमें तो कोई डिबेट है नहीं।
जी।
एएसआई के एक्सकवेशंस ने डिस्कस कर लिया है कि मंदिर था, और हमको एएसआई की एक्सकवेशंस की ज़रूरत ही नहीं थी, वो तो दिख रहा था कि मंदिर है।
तो मतलब मस्जिद बनने के बाद वो नंदी वहाँ स्थापित किए गए 19वीं सदी में, जब नेपाल के महाराजा ने दिया।
हाँ,
लेकिन जिन्होंने स्थापित किया उनकी बिलीफ ये थी कि वो उधर ही की तरफ ही देखें जिधर की तरफ असली मंदिर है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और ये मैं नहीं कह रही, ये प्रोफेसर अल्तेकर हैं जिन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी है बनारस पे।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने कहा है कि नाइनटीन सेंचुरी में ये आ, नेपाल के राजा ने दिया था।
हुआ था। आपने प्रोफेसर अल्तेकर की बात की, उस पर भी अ, किताब में जिक्र है आपका, आपकी किताब में। तो प्रोफेसर अल्तेकर की क्या कहानी है, कैसे वो ये सारा एक्सकेवेशन करते हैं और क्या निकल कर आता है उसमें?
बिल्कुल। एक्चुअली कहानी 1936 में शुरू होती है।
हम्म हम्म हम्म
1936 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था दीन मोहम्मद।
हम्म
अब दीन मोहम्मद कौन थे इसके बारे में हमको कोई जानकारी नहीं है।
लेकिन दीन मोहम्मद 1936 में Varanasi कोर्ट में एक केस फाइल करते हैं और केस किसके खिलाफ फाइल करते हैं?
जी।
Secretary of state for India, मतलब सीधे टॉप पे, और किसी हिंदू वगैरह को उसमें शामिल नहीं करते। और वो क्या कहते हैं? कहते हैं कि ये प्लॉट 9130,
ओके, जो Gyanvapi का प्लॉट है। ओके।
तो ये जो प्लॉट है ये वक्फ लैंड है।
हम्म।
अब क्या उनको सूची कि भाई वक्फ लैंड इसको घोषित किया जाए, क्योंकि हमको अब पता है कि वक्फ की क्या इंपॉर्टेंस है।
बिल्कुल।
तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वो कह अपना कहते हैं कि ये बेबुनियाद है, और वो कहते हैं कि आपको इस साइट, इस जगह से लगाव इसलिए है क्योंकि ये हिंदुओं के लिए महत्वपूर्ण स्थान था, तो मैं आपका केस डिसमिस करता हूँ।
हम्म। महत्वपूर्ण स्थान है।
लेकिन केस डिसमिस करने से पहले Varanasi के 15 वशिष्ठ वरिष्ठ निवासियों को कोर्ट में बुलाया जाता है कि आप अपनी गवाही दें, और they are very very senior residents of Kashi, और उनमें एक थे प्रोफेसर अल्तेकर।
ओके।
लेकिन प्रोफेसर अल्तेकर के बयान uh, से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि वो जो 15 लोग जो गवाही देते हैं, उनकी गवाही आप पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। वो कहते हैं कि हम 30 साल से 40 साल से यहाँ पे परिसर में हर रोज़ आ रहे हैं। यहाँ पर पूजा 3 बजे शुरू होती है। परिसर मतलब
जो Gyanvapi का मस्जिद बन गई है अब।
जो मस्जिद बन गई है। तो कहते हैं कि तीन बजे यहाँ पे लोग आते हैं, शुरू करते हैं पूजा करने, और 12 बजे तक आते हैं। और शिवरात्रि के दिन पुलिस को स्पेशल बंदोबस्त करने पड़ते हैं क्योंकि इतनी संख्या में लोग आते हैं।
उस वक्त मस्जिद में ही पूजा हुआ करते थे।
हाँ, नीचे नीचे और अब हाँ, तो वो कहते हैं कि वो बताते हैं पंद्रह वरिष्ठ कि हम ये ये रूट लेते हैं और यहाँ पर ये देवता, यहाँ पर ये इनकी पूजा करते हैं हम, और कुछ स्थानों पर हम ना सूखे चावल फेंकते हैं।
ओके, नीचे। हम्म। ओपन एरिया में। हम्म। हम्म। ठीक। ओके।
तो कोर्ट ने पूछा कि भाई आप सूखे चावल क्यों फेंकते हैं? कि जिन भगवानों को हम भूल गए
हम्म।
क्योंकि हालात ऐसे हुए, लेकिन हम उनको भी याद रखते हैं, उनकी तरफ भी अपनी श्रद्धा पेश करते हैं, तो इसलिए। और वो बताते हैं यहाँ पे ये देवता का स्थान था। तो कोर्ट ने पूछा, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष देवी देवताओं की हम पूजा करते हैं।
जी।
प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष का मतलब क्या है? प्रत्यक्ष जो हमको दिख रही हैं और अप्रत्यक्ष जिनको नष्ट किया गया है, जो हम खो गए हैं।
जी।
और वो बताते हैं एक नीम का पेड़ है, उस नीम के पेड़ के नीचे इतनी सारी मूर्तियां हैं।
बिल्कुल।
कहाँ से आई? ये कुछ मूर्तियां हैं जो शरण ले रही हैं यहाँ पर और मंदिरों से आई हैं, तो उनकी भी हम पूजा करते हैं।
हम्म।
So this is, it is such a moving story कि भाई उन लोगों के पास मतलब स्टेटस था, पोजीशन थी, पैसा था, लेकिन तब भी वो अपनी सभ्यता और संस्कृति से कैसे जुड़े हुए थे और तीस-तीस साल उस परिसर में आके पूजा कर रहे हैं और वो पूरा डिटेल बताते हैं। Now among those people was Professor A S Altekar.
Altekar.
Professor Altekar Banaras Hindu University में एंशिएंट इंडिया के प्रोफेसर थे। तो उन्होंने भी अपनी स्टेटमेंट दी और अगले वर्ष 1937 में उन्होंने एक पुस्तक लिखी और वो पुस्तक हमारे लिए बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो प्रोफेसर अल्तेकर लिखते हैं कि मैं तो वहाँ पे कितनी बार गया हूँ, क्योंकि मेरे को आ, जानकारी चाहिए थी कि ये है क्या।
हम्म, है क्या?
तो वो आ, कह तो उन्होंने अपनी पुस्तक में पांच मैप्स भी दिए हैं।
ओके।
तो आ, वो कहते हैं कि यहाँ पर आ, पहले एक मंदिर था, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में वो मंदिर था और उसको सिकंदर लोधी ने तोड़ा और उसके बाद उस पर टोडरमल और नारायण भट्ट ने उसके ऊपर मंदिर बनवाया और उसको औरंगज़ेब ने तोड़ा।
एक मंदिर बनवाया।
और वो बताते हैं कि जो मस्जिद बनी है तो it is not occupying the full thing. उनको ये था कि हमको जो सेंटर है ना मंदिर का, उसको कैप्चर करना है।
ओके।
और आ, उन्होंने डिटेल्स बनाई हैं, बताई हैं, उसमें दिखाया है कि मंदिर की वॉल यहाँ तक है, उसके ऊपर उन्होंने गुंबद कैसे बनाए।
ओके।
तो जो ओरिजिनल वॉल्स हैं मंदिर की हैं, उसके बाद क्योंकि गुंबद के लिए सेपरेट डिज़ाइन चाहिए तो उन्होंने डिटेल किया है कि कैसे वो है।
बिल्कुल। मतलब उन्होंने पूरी स्टडी की उस मॉस्क की कि इसमें जो अ, मंदिर के अवशेष है उसको किस तरह से यूज़ किया गया और किस तरह से ये पूरी जो है वो बनाई गई, जो सर्वे आज के वक्त में एएसआई भी कर रहा है।
हाँ।
तो हाँ मैम, उस पर हम आएंगे अभी हाँ।
एएसआई ने कर लिया है।
बिल्कुल आखिर में, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जो कंक्लूजन है इस पूरी बातचीत का।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
आपने बिंदु माधव मंदिर की बात की, लेकिन हम बनारस के एक और मंदिर के बारे में आपकी किताब में ही पढ़ते हैं, वो है ओमकार मंदिर।
हाँ
उस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि बहुत बड़ा मंदिर था, बाद में क्या हुआ, क्या कहानी है उस मंदिर की?
बिल्कुल। ओमकार मंदिर जो था वो पूरी पहाड़ी पर फैला हुआ था और it was among the greatest temples, the grandest temples in Kashi.
हम्म, हम्म। जी। ji. Kashi.
अब वो कितनी बार टूटा और अब जो मंदिर है ओमकार मंदिर, वो मेरे ख्याल से एक झुग्गी जितना होगा, उसमें सिर्फ शिवलिंग की जगह है और पूरे हिल पे, पहाड़ी पर आ, कब्र हैं, कब्र हैं लोगों की, मुस्लिम्स की।
हम्म। ओके। ओके।
तो अब वहाँ पर आ, जाने से भी कोई कतराता है, तो जो पुजारी हैं बस वो ही वहाँ पे पूजा करते हैं।
हम्म, हम्म।
तो it is, this is absolutely amazing कि उसमें कुछ बचा नहीं, पूरी हिल उसको आपने टेक ओवर कर लिया।
हम्म।
और एक जो मंदिर, क्योंकि हिंदुओं को यह है कि यहाँ पर हमारे भगवान थे, तो चाहे बड़ा बनाए या छोटा बनाए, हमको यहाँ पर बनाना ही है।
थे। ठीक।
सो
तो मतलब एक पूरी पहाड़ी पर जो मंदिर मौजूद था उसको तोड़ा गया, उसके बाद उस पूरी पहाड़ी को कैप्चर किया गया, वहाँ पे कब्रगाह बनाई गई ताकि उस मंदिर का कोई सबूत ना रहे।
कब्र का कब्र, अच्छा
लेकिन अभी भी वहाँ पर एक छोटा मंदिर मौजूद है।
अब जाके देखिए वहाँ पे।
ओके। काफ़ी फैसिनेटिंग टेल है मंदिरों को लेकर।
नहीं, फैसिनेटिंग मतलब ये ये सिर्फ कहानी नहीं है, हमको ये ध्यान रखना है कि लोगों, लोग इससे गुजरे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
हम तो पुस्तक में पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर 800 साल ओमकार की याद रही और अब एक छोटा सा मंदिर बनाया हुआ है और वहाँ पे आप जा ही नहीं सकते, कब्रें बनी हुई हैं वहाँ पर।
जी। जी।
It is so sad.
Aurangzeb काल के बाद मुग़ल काल, जो मुगल मुगल्स हैं उनका धीरे धीरे पतन होना शुरू होता है। फिर हम लोग देखते हैं कि हिंदू राजाओं का एक वक्त आता है जब बनारस पे उनका राज होता है। तो ये जो हिंदू राजाओं का वक्त था वो बनारस के लिए कैसा था?
जो मराठास और राजा जयसिंह, ये बनारस में इन्होंने राज नहीं किया।
हम्म। जी।
तो जो हिंदू राजास का बनारस में आगमन होता है वो it is later,
okay.
we will discuss that also.
ji.
अब मराठास का जो योगदान था, मराठास 18वीं शताब्दी में दक्कन से
हम्म, हम्म।
बनारस की तरफ आ गए।
उत्तरी भारत तक पहुंच गए, अटक तक गए थे वो। और उनको ये था कि हमको काशी, अयोध्या और प्रयाग ये तीनों नवाब से लेने हैं, क्योंकि ये तीनों अवध नवाब के अंडर थे।
ओके। जी।
तो इतने हमारे, क्योंकि पेशवा दफ्तर में इनकी कॉरेस्पॉन्डेंस बची हुई है, तो पेशवा बोलते हैं जो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं कि आप अवध नवाब से नेगोशिएट करिए, हम उनको मुग़ल वज़ीर बनाने को तैयार हैं
हम्म। ओके।
अगर वो हमको ये तीन स्थान दें। तो वो मराठा सरदार यहाँ से पेशवा को लिख रहे हैं, पेशवा जवाब दे रहे हैं। फिर पेशवा बोलते हैं कि अगर वो हमको सिर्फ काशी दे तो हम उसके लिए पचास लाख देने को तैयार हैं।
हम्म।
मतलब यहाँ तक कि नेगोशिएटर,
मतलब उस वक्त का पचास लाख रुपया वो देने को तैयार थे सिर्फ काशी के बदले में, मराठास।
हाँ। हाँ, so you know and it is then Malhar Rao Holkar, जिनकी परिवार अहिल्याबाई होलकर ने बाद में ये बनाए, वो लिखते हैं कि मैं तोड़ दूंगा Gyanvapi.
हम्म। हम्म हम्म। ओके ओके।
अब जो ब्राह्मण रहते हैं काशी में वो लिखते हैं कि भाई हम तो डर गए हैं क्योंकि ये तो तोड़ के चला जाएगा और जो मुस्लिम्स हमारा हाल करेंगे तो वो तो हम ही जानते हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
सो दिस गोज ऑन. और एक और महादजी सिंधिया, एक और मराठा सरदार थे, वो पेशवा को लिखते हैं कि अब अंग्रेज़ टीपू सुल्तान के विरुद्ध लड़ रहे हैं, तो हमको उनको स्पष्ट करना है कि हम कोई सहायता नहीं देंगे जब तक कि आप हमको Gyanvapi ओरिजिनल स्थान पर ओरिजिनल मंदिर नहीं बनाने देंगे।
ओके। ओके।
मतलब कि मस्जिद को हटाकर वहाँ पे, हाँ।
हम्म। मंदिर बनाने की इजाज़त नहीं मिलती जब।
So you know this goes on and on. And I have to tell you, एक बार पेशवा खुद अपनी सेना छोड़कर काशी आते हैं और दर्शन करके चले जाते हैं, ठीक है।
ओके।
और 1755 में एक हमारे पास रिकॉर्ड है कि विश्वनाथ मंदिर को तोड़ा जाता है। अब कौन सा ये विश्वनाथ मंदिर है, it is very difficult for us to say, लेकिन जो काशी में लोग रहते हैं वो हड़ताल कर देते हैं कि भाई ऐसा हुआ।
ओके।
So you know this kind of tension is also over there. और सबसे इम्पोर्टेंट, मराठा रॉयल लेडीज़,
हम्म।
मतलब कि पेशवा की माता, बहन और एक विडो थी, इस मध्यकाल में इतने टर्बुलेंट पीरियड में वो काशी आते हैं यात्रा पे।
मतलब महिलाओं का भी एक योगदान रहा है बनारस के लिए।
ज़बरदस्त योगदान रहा, ज़बरदस्त योगदान।
हम्म।
हम सिर्फ अहिल्याबाई को याद रखते हैं, लेकिन जो होली वेल है, ज्ञानवापी वेल है, उसके ऊपर जो छतरी बनाई है वो दौलत राव सिंधिया की विडो बैजाबाई ने बनवाई अंग्रेज़ों के time.
जी। जी। हम्म हम्म। ओके। Hmm.
So you know it is absolutely the commitment is so admirable, I can't tell you.
Okay. यहाँ पे हम अहिल्याबाई होलकर जी की भी थोड़ी बात कर लेते हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने kashi vishwanath mandir बनवाया, तो वो उनकी क्या इसमें भूमिका रही और किस तरह से kashi vishwanath mandir बना?
Just before that I want to say कि दो पेशवा काशी आए थे, बिकॉज उनको इतना you know that sentiment.
जी जी। hmm.
Ahilyabai Holkar, she was a widow, और uh, उनके जो uh, ससुर थे उन्होंने उनको कहा था कि तुम शासन संभालोगी, and she was a very effective ruler, so she built the wish विश्व।
हम्म। हम्म। Okay. Kashi Vishwanath.
लेकिन जब हम kashi vishwanath mandir बोलते हैं जो उन्होंने बनाया, एक्चुअली अगर आप वहाँ पे ज-, जाके देखें तो वो मेरे ख्याल से तीस गज ज़मीन पे बना है, लेकिन क्योंकि मस्जिद के बगल में बनाना था और इतना बड़ा नहीं बना सकते थे, तब भी उन्होंने ये बनाया। लेकिन all the Marathas of power they tried to do this. और जो लास्ट मैं उदाहरण देना चाहूँगी, माधव राव, अब वो मेरे ख्याल से, अ, तीस साल से कम की उम्र में उनका देहांत हो गया और उनकी विल हमारे पास है, और उस विल में वो कह रहे हैं जो मेरे बाद पेशवा बनेंगे उनको मैं बोल रहा हूँ कि काशी तुमको वापस लेना है।
हम्म। ओके।
मतलब आप इमेजिन करिए थर्टी इयर्स से पहले की उम्र में उनकी डेथ हो जाती है और विल में वो लिखते हैं कि आपको काशी वापस लेना है। ये जो हमारे पूर्वज हैं, इनका जो इतना अटैचमेंट और जो कंट्रीब्यूशन है उसको हम बिल्कुल भूल रहे हैं।
अटैचमेंट, जी।
अच्छा, अब ये जो मराठास इतनी शक्तिशाली पावर हो गए थे, तो जो उत्तरी भारत में, अ, मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स या धार्मिक नेता जो थे और बादशाह, मुगल बादशाह, दे वर वेरी फ्राइटेंड।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो आप इमेजिन करिए कि उन्होंने दो बार बाहर से लोगों को आमंत्रित किया कि आओ और मराठा की जो विस्तार हो रही है उनकी शक्ति उसको रोको। सबसे पहले थे नादिर शाह। तो नादिर शाह ने जो भारत में किया, दिल्ली में उनका मैसेकर वगैरह, लेकिन जो मुग़ल एम्परर थे उन्होंने अफ़गानिस्तान और north west frontier Nadir Shah को गिफ्ट कर दिया और अहमद शाह अब्दाली को मुल्तान और पंजाब गिफ्ट कर दिया।
गिफ्ट कर बिल्कुल।
तो ये मतलब कि उनकी कंट्रीब्यूशन और लॉयल्टी किस तरफ थी कहना मुश्किल है। So these are also important aspects जो हमको याद रखनी चाहिए।
यानी कि मराठाज ने कई फ्रंट पे वॉर लड़ी।
और अब्दाली के बेटे को तो उन्होंने लाहौर से निकाल दिया था।
<laughs> जी। हम्म। ओके।
और जब उन्होंने अब्दाली के बेटे को निकाला तो पूरे हिंदुस्तान में जश्न हुआ कि दिवाली हो गई और अटक से कटक तक मराठास का राज्य हो गया।
हम्म हम्म। ओके। हम्म। शासन, बिल्कुल। लाहौर की बात हुई है तो लाहौर के यानी पंजाब के शासक महाराजा रणजीत सिंह को हमें नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि बनारस में जो मंदिर बना काशी विश्वनाथ, उसमें भी उनका काफ़ी बड़ा योगदान था।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ऐसी जितने भी ये राजा थे, इनका एक कंट्रीब्यूशन रहता था मंदिरों के लिए।
बिल्कुल। और महाराजा रंजीत सिंह को तो हमको हर वक्त याद करना चाहिए जब हम अहिल्याबाई होलकर के मंदिर को देखें, क्योंकि जो उनके गुंबद हैं उन पर जो सोने का चढ़ावा है वो महाराजा रंजीत सिंह का है।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
और महाराजा रंजीत सिंह के बारे में ये भी कहा जाता है कि उनके पास कोहिनूर था और कहा जाता है कि वो कोहिनूर वो जगन्नाथ मंदिर में देना चाहते थे।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
सो you know ये जो हमको पढ़ाया गया है, किसने पढ़ाया, कैसे पढ़ाया, क्यों पढ़ाया, but you know that we were we had no division, it was such a liberal thing that you know Maharaja Ranjit Singh, और आज तक हम का कंट्रीब्यूशन देख सकते हैं कि जो स्वर्ण का,
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। जो उन्होंने चादर चढ़ाई उस पे, वो बिल्कुल।
हाँ अब आज भी दिखती है। हाँ,
तो यानी कि एक राजाओं का एक कंट्रीब्यूशन रहा, सभी राजाओं का, हिंदू राजाओं का हो चाहे सिख राजा हो।
और, और आ, मैं नहीं जानती आ, कोई ख़ास नाम हिंदू राजाओं के जो you know सभ्यता से नफरत करते थे या अपनी अय्याशी के जीवन में थे, सब विद्वान थे, ग्रंथ लिख रहे थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
So this is, and we are told that they were backward, reactionary, मतलब they were such enlightened people, educated, enlightened, उनका का कंट्रीब्यूशन है, ग्रंथ लिख रहे हैं, मंदिरों में दे रहे हैं, you know that is remarkable.
बिल्कुल।
मैम, अब हम इंटरव्यू के आखिर की तरफ बढ़ रहे हैं, तो 18वीं सदी की बात करते हैं कि जब हमें ये समझ आता है कि ज़्यादातर मंदिर तब नष्ट हो चुके थे बनारस में, बनारस दोबारा से 18वीं सदी के बाद बनना शुरू हुआ। उस दौरान के कुछ मैप्स की बात जिक्र आता है आपकी किताब में, तो वो मैप्स कैसे बने, किसने बनाए और क्या उनकी इम्पोर्टेंस है?
अच्छा, now I want to से अठारहवीं शताब्दी में कोई मंदिर नहीं बचा था और जिस भारत को, जिस बनारस को हम जानते हैं, जिस काशी को हम जानते हैं, वो अठारहवीं शताब्दी में दोबारा बनता है, जो हम देखते हैं।
जो आज हम देखते हैं काशी,
और उसका मेजर कंट्रीब्यूशन है राजपूत्स और मराठास का, लेकिन बहुत लोगों का भी कंट्रीब्यूशन है।
मराठा।
अब क्या हुआ, जब मुगल साम्राज्य कमज़ोर था तो काशी में हिंदू राजाओं का राज्य स्थापित होता है।
जी।
तो ये जो हिंदू राजा थे उस समय ये हो सकता था कि भाई काशी भी एक मुगल शहर की तरह हो जाए, लेकिन इन्होंने इतना कंट्रीब्यूशन है इनका काशी को एक हिंदू सिटी बनाने में।
बिल्कुल। हम्म।
तो अंग्रेज़ों ने उनसे शासन ले लिया था, क्योंकि अंग्रेज़ों ने कहा कि पॉलिटिकल हम चलाएंगे और आप कल्चर। तो इन बनारस के राजाओं ने रामलीला शुरू की। इतना आ, उन्होंने तीस दिन तक रामलीला बनारस में स्टेज होती थी और जो बनारस के राजा थे वो मेजर पेट्रन होते थे। जेम्स प्रिंसेप जो कलेक्टर थे उन्होंने एक किताब लिखी है बनारस इलस्ट्रेटेड, तो उसमें उन्होंने ड्राइंग्स की हैं और वो दिखाते हैं कि रामलीला शुरू हो गई है और राजा अपने हाथी में आ रहे हैं।
ओके।
And it was it was and Braj भाषा में पोइट्री, रामायण की you know paintings, मतलब उन्होंने कल्चरल रिवाइवल
हम्म हम्म उसमें बताया है उस किताब में।
नहीं, मैं उन्होंने तो बताया है, मैं बता रही हूँ कि जो हिंदू राजा स्थापित होते हैं बनारस में, they patronise cultural Hindu revival.
बिल्कुल।
और आ, उनमें आ, बनारस के एक वरिष्ठ निवासी Bharatendu Harishchandra, we all know him as a great this thing.
ji, बिल्कुल
तो भारतेंदु हरिश्चंद्र रामलीला के लिए कुछ दोहे लिखते हैं और वो जब रामलीला स्टेज होती है तो उनके दोहे भी आ, बुलाए जाते हैं, मतलब you recited. So this is a very important event in the history of Banaras कि जब हिंदू राजाओं का राज्य स्थापित होता है अठारहवीं शताब्दी में, तो वो जो हिंदू राजा थे वो कॉन्शियसली अटेम्प्ट करते हैं कि हिंदू कल्चरल रिवाइवल हो।
बिल्कुल।
उसमें ब्रज भाषा में पोइट्री, you know ग्रंथ लिखे जाते हैं, रामलीला स्टेज की जाती है। So it is It could have been like Lucknow, that it becomes a Mughal city.
hmm hmm. Okay.
Lucknow became a Mughal city, but here Banaras becomes a revival Hindu renaissance and city.
City. Okay. तो एक तरह से 18वीं सदी में आप ये कह रहे हैं कि दोबारा से उस पूरे धार्मिक स्वरूप में उस नगरी को लाया गया जिसमें वो कभी वो थी।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो मैप्स की हम बात सुनते हैं कि अलग-अलग जगह पर हम लोग वो मैप्स देखते हैं, आपकी किताब में भी वो मैप्स हमको देखने को मिले, उनकी कहानी क्या है?
अच्छा, हाँ हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है। क्या है कि 18वीं शताब्दी में बनारस दोबारा बन रहा है, तो जो राजा वगैरह आते हैं वो देखते हैं कि ये क्या है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो जब वो कहते हैं कि जब हम घर जाएंगे
हम्म।
तो हम ले जाना चाहते हैं ये नया काशी जो हम देख रहे हैं।
बिल्कुल।
तो दो मैप्स हमारे पास बचे हैं, एक लंदन में है और एक नेशनल म्यूजियम में है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो वो मैप्स पेपर पे हैं, पेपर नहीं क्लॉथ पे हैं, और वो एक एक मंदिर जो नया बन रहा है उसका डिस्क्रिप्शन, उसकी पेंटिंग्स, मतलब it is beautiful.
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
Hundreds and hundreds of temples have been painted on those maps.
hmm hmm. Okay.
तो ये नया भारत, नया काशी, नया काशी का हम जब वापस जाएंगे तो उन वो अपने महल में उसको टांगते थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
अब जब ये हुआ तो जो साधारण यात्री आते हैं, वो जो राजा महाराजा नहीं थे, तो वो भी तो कुछ ले लेके जाएंगे ना अपने घर कि भाई ये नया काशी है।
हम्म हम्म। सही बात। हम्म।
तो उस टाइम मैप्स छोटे छोटे बनने लगे जो ऑर्डिनरी यात्री अपने घर ले जाए और अपने दिखाए कि भाई ये ये काशी में बना है और वो ले जाए।
हम्म।
So we have two important maps which were for Rajput Mansabdars, but बहुत से छोटे छोटे मैप्स जो साधारण यात्री जो हैं वो अपने घर ले जाएं, क्योंकि नया काशी बन रहा है तो नया काशी हम कुछ ले जाना चाहते हैं अपने घर।
बिल्कुल। ओके। तो मतलब जब हम वो दो मैप्स देखते हैं उसके बिल्कुल सेंटर में kashi Vishwanath mandir है, वो रेड कलर में बिल्कुल, और Kashi Kashi Vishwanath कि जब वो 18वीं सदी में मैप बन भी रहे थे तब जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन था वो भगवान भोलेनाथ का वो मंदिर था, जिसको कई बार तोड़ा गया।
Kashi Kashi Vishwanath, बिल्कुल बिल्कुल, that was the importance of Kashi Vishwanath. बिल्कुल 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 बिल्कुल
खैर, तो मैम ये तो हुई काशी के इतिहास की बात। फिर हम लोगों ने आपसे जाना कि 1936 में दीन मोहम्मद ने जो केस किया, किस तरह से उसको फिर कैंसिल कर दिया गया या उसको सुना ही नहीं गया। आज़ाद भारत का वक्त आता है, उसके बाद से लेकर अब तक, या हम कहें 1936 से लेकर अब तक केस जो है वो कभी ना कभी इसमें चलते रहे हैं Gyanvapi और विवाद को लेकर।
बिल्कुल।
तो वो केसेस के बारे में अगर आप एक ब्रीफ हिस्ट्री या टाइमलाइन हमें देना चाहें।
नहीं, I will just mention, जब ये 1936 का केस हुआ तो नाइनटीन फोर्टी टू में उस केस के डिसमिसल के खिलाफ अपील की गई।
या हम्म हम्म। हम्म हम्म। अपील की गई।
तब भी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ने कहा कि आपका कोई केस नहीं है, ये हमको पता है कि हिंदू मंदिर को तोड़कर औरंगज़ेब ने बनाया है। So the thing is that after that there have been few cases, but the Hindu Muslim party और ईद मस्जिद पार्टी हैज़ नेवर वन। और uh, इसमें क्या है कि जो पहले जो केसेस हुए थे उसने हिंदू पार्टी को, उसके स्टैंड को बहुत मजबूत किया है। और इसके अलावा इस्माइल फारूकी जजमेंट थी सुप्रीम कोर्ट की, और उसमें कहा था कि स्थान, किसी भी स्थान का इस्लाम में कोई महत्व नहीं है, क्योंकि मस्जिद आप कहीं भी दे सकते हो, लेकिन Hindu worship is centred around sacred sites, मतलब पवित्र स्थान एंड सेक्रेड सिंबल्स।
हम्म।
तो वहाँ पे ही आप मंदिर बनाते हैं जहाँ पे
कुछ ना कुछ इम्पोर्टेंट है।
हाँ। So they said you know जैसे कि Krishna Janmabhoomi, it can not be made in Agra, है ना, whereas a masjid can be made anywhere.
बिल्कुल, Anywhere.
So that was the thing. और उसके बाद बहुत सारे केसेस हैं before independence also, the courts have said that a temple is always a temple, even if it is occupied by strangers for hundreds of years. ये कात्यायन ने एंशिएंट पीरियड में ये क्या सोच के लिखा था कि a temple site is never lost even if it is occupied by strangers for hundreds of years.
हम्म। hmm.
ये hundreds of years क्या सोच के?
Okay, देखिए। हम्म।
So the point is that it has the but the point is that the cases have dragged on.
Hmm.
You know, it has, there has been, मतलब कि किसी ने फाइल कर दिया, किसी ने नहीं फाइल किया। तो जब मैं इस पुस्तक को लिख रही थी तो uh, मेरी पुस्तक तैयार थी, suddenly out of the blue Varanasi district court says to ASI आप सर्वे कीजिए।
बिल्कुल।
मैं तो सोच भी नहीं रही थी। तो पब्लिशर बोलते हैं मैम आप प्लीज़ रुकिए, देखते हैं सर्वे रिपोर्ट। और सर्वे रिपोर्ट इतनी जल्दी आ जाएगी और लोगों को they have the right to access that report.
And this is the last chapter of your book too.
या तो आ, मतलब in the sense it is, मतलब जब काल का चक्र चलता है, धीरे चलता है, लेकिन जब चलता है तो इट वॉज नॉट एक्सपेक्टेड।
हम्म।
और जो एएसआई रिपोर्ट है, इट इज़, हमको तो ज़रूरत नहीं थी एएसआई रिपोर्ट की, क्योंकि हमको तो पता था, लेकिन गवर्नमेंट को ज़रूरत थी, कोर्ट्स को ज़रूरत थी कि कानून उसी के हिसाब से।
कानून उसी हिसाब से चलता है, बिल्कुल।
अब जो वो एएसआई रिपोर्ट है, 850 पेज की रिपोर्ट है, और number fourth part is only photographs जो उन्होंने वहाँ पे उनको मिली।
photograph.
और इट इज़ मतलब कि हर जगह उनको मूर्तियां मिली हैं। एक इंस्क्रिप्शन मिला है औरंगज़ेब के टाइम का, जब ये बता रहा है कि ये मस्जिद बन गई है, और उसके बाद उसी इंस्क्रिप्शन में नीचे लिखा गया है कि अब इस सन में यहाँ पे रिपेयर्स हुई हैं, ठीक है। और जब ये asi survey का उनको लगा कि रिपोर्ट आने मतलब हो सकती है सर्वे, तो किसी ने उस इंस्क्रिप्शन को डैमेज करने की कोशिश की है।
ओह! हम्म हम्म।
सो द थिंग इज़ कि इतनी सारी मूर्तियाँ इधर उधर मिली खंडित, तो अब ये जो गैर हिंदू पार्टी है वो कहती है कि यहाँ पे तो मूर्तियाँ मिलना स्वाभाविक था, क्योंकि ये तो एक वर्कशॉप थी जहाँ पे मूर्तियाँ बनती थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो इमेजिन करिए, बोल रहे हैं कि यहाँ पे तो वर्कशॉप थी जहाँ पे मूर्तियाँ बनती थी, तो अगर मूर्तियाँ इधर उधर मिल रही हैं तो नेचुरल था, क्योंकि ये तो कारखाना था।
हम्म हम्म। हम्म।
So the problem is that आप कितना भी सबूत पेश कर दें, अगर आपने फैसला किया है कि उसको नहीं नहीं मानना है, तो but the ASI report conclusively proves, और इतनी मूर्तियां हैं, एक कोई अंजलि मुद्रा में इतने सारे शिवलिंग मिले हैं, क्या क्या मैं वो तो हम अभी डिस्क उसको हम डिस्कस नहीं करें क्योंकि वहाँ पे एक्सकवेशंस हुआ नहीं, बाकी जो कॉम्प्लेक्स है उसमें हुआ है।
हम्म हम्म। मानना। हम्म। हम्म हम्म। वज़ू खाने से शिवलिंग मिला है इतना बड़ा। हम्म। जिसको फव्वारा बता रहे हैं। हो नहीं। जी बिल्कुल।
आ, मतलब अब प्रश्न ये उठता है,
हम्म।
ये अयोध्या में भी उठा था, ये मथुरा में भी उठा है, कि अगर आप फैसला चाहते हो तो बहुत सिंपल है, ये आप कह दो कि एएसआई रिपोर्ट ने ये
हम्म। हम्म।
दिखाया है, हमको पता नहीं था और हम इस रिपोर्ट को स्वीकार करते हैं और हम ये साइट दे देते हैं, क्योंकि साइट का इस्लाम में कोई महत्व नहीं है, साइट का इम्पोर्टेंस महत्व हिंदू धर्म में है।
जी। बिल्कुल।
ये नहीं किया। अयोध्या में पचास साल उसको खींचे रखा।
हम्म।
अयोध्या का जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है वो पचास साल पहले भी हो सकता था कि भाई आप स्थान को छोड़ दीजिए, आप मस्जिद कहीं और बना लीजिए, ठीक है। अब मथुरा में भी यही प्रॉब्लम आएगी। So the point is that हमारा एटीट्यूड क्या है, हम क्या चाहते हैं, इस संघर्ष को लंबा खींचना और उसका अंत क्या होगा, क्योंकि मस्जिद को आप वहां पे दोबारा नहीं बना सकते, ये तो क्लियर है ना।
बिल्कुल।
मंदिर बने या ना बने, लेकिन मस्जिद आप दोबारा वहां पर नहीं बना सकते, और हिंदूज को उस साइट को डिनाई भी नहीं कर सकते, क्योंकि हिंदूज तो वहां पे आके पूजेंगे।
नहीं बना सकते। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो अब मुस्लिम बुद्धिजीव और उनके मुल्लाज और जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनको कोई दृष्टि दिखानी है ना, उनको रास्ता दिखाना है। हिंदू समाज के जो धार्मिक नेता थे, उनके जो भक्त थे, उन्होंने हमेशा रास्ता दिखाया। So this is where we are, what will happen we can not say.
Okay ma'am, एक चीज़ जाते जाते मैं आपसे किताब से हटके सवाल है कि सरकारों के रवैये को आप किस तरह से देखती हैं आप आफ्टर इंडिपेंडेंस, स्पेशली इन तीन जगहों के लिए? देखिए, अयोध्या का तो हमने एक तरह से सॉर्ट हो गई चीज़ें अभी, लेकिन मथुरा और काशी बाकी हैं। तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट आता है जिसको लेकर अभी बोला जा रहा है कि कोर्ट को तो सुनना ही नहीं चाहिए क्योंकि आफ्टर 47 जो जहाँ है वहाँ रहेगा। दूसरी चीज़ हम ये देखते हैं कि श्रृंगार गौरी मंदिर जो पिछली दीवार है मस्जिद की, वहाँ पे बना हुआ था। पहले हम लोग देखते आते थे कि मतलब सुनते आते थे कि बिल्कुल श्रृंगार गौरी तक जाके लोग पूजा कर सकते थे, लेकिन सपा सरकार के दौरान 92 93 में वहाँ रेलिंग लगा दी गई कि आप श्रृंगार गौरी को टच ही नहीं कर सकते, उस दीवार को दूर से देखिए।
बिल्कुल 93 में, बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ।
फिर धीरे-धीरे मूर्तियों को भी वहाँ से खिसका दिया गया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सरकारों ने कहीं ना कहीं पूरी इस तरह से कोशिश की कि अगर कोई हिंदू धर्म की वो मान्यता वहाँ पर मौजूद है तो उसको भी किस तरह से डिटैच कर दिया जाए। तो उस दौरान और अब क्या आप फर्क देखते हैं?
लेकिन प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बोलता है 1947 पे जो चरित्र है उसको आप नहीं बदल सकते।
बिल्कुल।
लेकिन 1937 में काशी के वरिष्ठ नेताओं ने और लीडर्स ने कहा है कि हम वहाँ पे जाके पूजा करते हैं, तो इसका मतलब है 1947 से पहले वो मंदिर था,
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उसका आप क्या जवाब देंगे?
सही बात।
ठीक है ना। और अब कोर्ट ने कहा है कि व्यास जी के तहखाने पे आप पूजा कर सकते हैं।
पूजा कर सकते हैं,
1993 में मुलायम सिंह सरकार ने वहाँ पे पूजा बंद कर दी क्योंकि अयोध्या में कांड हुआ था।
बंद करवा दिया,
तो इसका मतलब, मतलब उसमें ज्ञानवापी में तो बिल्कुल क्लियर है ना कि 1947 में वहाँ पे पूजा हो रही थी उसके पहले, तो अब ये कैसे?
हम्म।
और दूसरी बात यह है, places of worship act act is become irrelevant, क्योंकि अब आप भोजशाला में भी इन्वेस्टिगेशन करेंगे।
हम्म। हम्म।
So in effect it has become in you know ineffective and it's a question of time before the courts will have to re-examine it.
hmm, बिल्कुल। Okay, तो आपको क्या लगता है आने वाले वक्त में क्या होने वाला है?
देखिए, मेरे को तो यही नहीं पता था कि जब मैं अपनी अयोध्या पे किताब लिखूंगी कि मेरे जीवन काल में मंदिर बनेगा।
जी।
अब काशी पे जब मैंने पुस्तक लिखी थी, मेरे को सोच भी नहीं सकती थी कि कोर्ट कहेगी कि एएसआई वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करें, बिकॉज इन्वेस्टिगेशन हमको ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोर्ट को ज़रूरत है।
हम्म, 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 हम्म।
और इतना सारा सबूत है कि वो हिंदूज का स्थान है और पहले की हिस्ट्री।
अब देखते हैं लोग अपनी भावनाओं को कैसे प्रकट करते हैं, You know.
बिल्कुल सही बात है। तो मैम आपसे बात हुई हमारी आपकी किताब को लेकर, kashi vishwanath के पूरे इतिहास को लेकर।
Thank you so much.
मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ विश्वनाथ राइजेज एंड राइजेज, लगभग 300 पेज की किताब है। इसमें से जो हमने चर्चा की है वो पूरी किताब पे चर्चा नहीं हुई है, ये मैं आपको अभी बता दूं। इसके अलावा भी काशी और बाकी हिंदू धर्म के स्थानों से जुड़ी कई ऐसी टेल्स हैं इस किताब में, या आप कह सकते हैं कि सच्ची घटनाएं हैं जिनके बारे में बात हुई है, विस्तार से बात हुई है। आप उन नक्शों को इस किताब में देख सकते हैं जिनके बारे में हमने 18वीं सदी के जो नक्शे हैं उन पे बात की। उसके अलावा और भी कई आपको फ़ोटोज़ जो हैं पुराने मंदिरों की इसमें दिखेंगी, मिलेंगी। काफ़ी वेल रिसर्च ये किताब है मैम की, तो एक बार इसको आप मंगवाइए, पढ़िएगा ज़रूर, क्योंकि अगर आप काशी के इतिहास के बारे में जानना चाहते हैं तो इस इंटरव्यू से भी बहुत ज़्यादा बातें जो है आपको इस किताब में मिलने वाली हैं। बहुत शुक्रिया मैम हमें वक्त देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और ये जानकारी जितनी भी है इस जानकारी को औरों तक भी पहुंचाइए ताकि वो भी जान पाएँ कि काशी में आखिर इतिहास जो है वो क्या कहता है। नमस्कार।